Hello hello hello, good afternoon बच्चों, गुड आफ्टरनून। क्या हालचाल आप लोगों के? बढ़िया एकदम। तो बच्चों आप सभी लोगों का स्वागत है अपने इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला में, ठीक है। ओके, तो गाइज ये हम लोग आपके सामने GOC की माइंड मैप सीरीज लेकर के आए हैं। देखिए माइंड मैप सीरीज में सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ये सीरीज में हम लोग आपको क्या डिलीवर करेंगे। देखिए GOC हमारे ऑर्गेनिक Chemistry का ये कहा जाए सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इसमें कोई बुराई नहीं होती है। सारे के सारे ऑर्गेनिक Chemistry के कंसेप्ट यहाँ पर भाई कवर अप होते हैं। GOC की तैयारी क्लास इलेवेंथ के बच्चे के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्लास ट्वेल्थ के बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है और पास आउट सबके लिए इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली में एल्केलाइड वगैरह चैप्टर ट्वेल्थ वाले बच्चे समझ सकते हैं, इलेवेंथ वाले नहीं समझ सकते हैं। तो ये GOC के चैप्टर का जो स्कोप है, जो डोमेन है, वो काफी बच्चों तक है। काफी बच्चे इस वीडियो लेक्चर का फायदा उठा सकते हैं। हम इस माइंड मैप सीरीज में बच्चों आपको क्या देते हैं, हमने उन बच्चों के लिए सीरीज बनाई हुई जिन्होंने चैप्टर को पढ़ा हुआ है। बच्चों ने जिन्होंने चैप्टर को पढ़ा हुआ है लेकिन चैप्टर पढ़ने के बाद चाहते हैं बहुत जल्दी से सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को ब्रश अप कर ले, एक टीचर के एक एक्सपीरियंस के नजरिए से सारी की सारी इंपॉर्टेंट चीजें हमारे जहन में आ जाएँ। दोस्तों वो इस माइंड मैप सीरीज में हम आपके लिए लेकर के आते हैं। हमने इसके लिए आपके साथ साथ कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन भी रखे हुए हैं, तो जिनको प्रैक्टिस क्वेश्चन का मन करे कर सकता है, जिनको ना मन करे वो सिर्फ थ्योरी देख के भी खत्म कर सकते हैं। लेकिन बच्चों ये आपको हम अश्योर करा दें, सवाल बहुत अव्वल दर्जे के हैं, तो आपको मजा बहुत आएगा, ठीक है। तो बहुत हाई स्पीड में हम लोग सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को ब्रश अप करेंगे और आपके जहन में सारी चीजों की एक पिक्चराइजेशन को वापस से बच्चों क्लियर कर देंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो बिना देरी के इस सेशन को, इस अमेजिंग सेशन को शुरू करते हैं और इस GOC के लेक्चर को आइए चलिए देखते हैं, ठीक है। देखिए भाई इस GOC के लेक्चर में हमें क्या-क्या देखना होता है। भाई देखो जनरल ऑर्गेनिक Chemistry में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। हमको सारे electronic effect, inductive effect, resonance, mesomeric effect, इनके इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स को हमने ब्रश अप करना है। इन इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स की मदद से हमने रिएक्शन इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी ऑर्डर को समझने में थोड़ा सा हेल्प लगती है, हमको हेल्प मिलती है। और इसके बाद फिर हम लोगों को एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ जो मॉलिक्यूल की होती है उसके बारे में दोस्तों हमको बात करनी कि किस तरीके से मॉलिक्यूल का एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ कवर अप करते हैं, किन किन पॉइंट को किस सीक्वेंस में भाई अप्लाई करते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोगों को देखनी है। चलिए भाई शुरुआत करते हैं टॉपिक की। तो बच्चों सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, इंडक्टिव इफेक्ट। देखो इंडक्टिव इफेक्ट में हमको क्या-क्या चीजें ध्यान देनी है। भाई देखो इंडक्टिव इफेक्ट सभी इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में सबसे पहला इफेक्ट है। इंडक्टिव इफेक्ट बच्चों हर मॉलिक्यूल में अप्लाई होता है because it applies over sigma bond. Resonance कहां लगता है, पाई बॉन्ड पे ऊपर लगता है, पी पी इलेक्ट्रॉन के ऊपर लगता है। अब भाई पी और इलेक्ट्रॉन तो तभी होंगे ना जब हाइब्रिडाइजेशन sp2 या sp है, लेकिन इंडक्टिव इफेक्ट हर जगह अप्लाई होता है। तो ये वीक इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है, ये बच्चों वीक इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट होता है।
ये वीक इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है, कहां पे लगता है? ओवर सिग्मा इलेक्ट्रॉन। बच्चों ये it applies over sigma electron, sigma bond या सिग्मा इलेक्ट्रॉन पे लगता है, ठीक है। अब चूंकि बच्चों सिग्मा बॉन्ड और सिग्मा इलेक्ट्रॉन बहुत टाइट होता है तो इसीलिए कोई भी एटम और ग्रुप सिग्मा इलेक्ट्रॉन को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट और रिपेल नहीं कर सकता है। दोस्तों मैं अपनी ताकत को अगर प्लास्टिक के ऊपर लगाऊं तो लगा सकता हूं, प्लास्टिक को बेंड कर लूंगा, लेकिन अगर मैं किसी पहाड़ के ऊपर अपनी ताकत लगाऊंगा तो पहाड़ के ऊपर कोई भी बच्चों डिस्टॉर्शन नहीं होगा क्योंकि वो स्ट्रांग है। वही तरह से कोई भी ग्रुप, कोई भी एटम ग्रुप अगर सिग्मा इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, रिपेल करेगा, ज्यादा नहीं कर पाएगा, तो इसीलिए इसका इफेक्ट बहुत ज्यादा नहीं होता है, ठीक है। It's a transmissive effect, ये ट्रांसमिट होता है, it's a transmissive effect, एक एंड से दूसरे एंड तक ट्रांसमिट होता है, ठीक है। And strength of inductive effect, and बच्चों स्ट्रेंथ ऑफ इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है, and strength of inductive effect is inversely proportional to distance. Distance के बढ़ने पर दोस्तों, डिस्टेंस के बढ़ने पर इंडक्टिव इफेक्ट कम होता जाता है, ये चीज समझिएगा, ठीक है। तो ये यहां पर इंपॉर्टेंट चीजें हैं। इंडक्टिव इफेक्ट दो तरीके के होते हैं, इंडक्टिव इफेक्ट बच्चों दो तरीके के होते हैं, प्लस आई इफेक्ट और माइनस आई इफेक्ट। हाइड्रोजन का इंडक्टिव इफेक्ट जीरो हम लोग लेते हैं, ठीक है। अब बच्चों प्लस आई इफेक्ट वाले वो बंदे होते हैं जो इलेक्ट्रॉन रिपेल करते हैं, प्लस आई इफेक्ट वाले वो बंदे होंगे जो इलेक्ट्रॉन रिपेल करेंगे, माइनस आई वाले वो बंदे होते हैं जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करते हैं, खींचते हैं, ठीक है। अब भाई प्लस आई वाला क्या करेगा, अगर किसी एटम से कोई प्लस आई वाला ग्रुप लगा होगा, ध्यान से सुनना, अगर किसी एटम से कोई प्लस आई वाला ग्रुप लगा होगा तो बेटा प्लस आई वाला इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिपेल करेगा, और इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा तो अपने ऊपर प्लस दूसरों पे माइनस। मैं हमेशा बच्चों को एक चीज समझाता हूं, प्लस आई वाला क्या करेगा, अपने ऊपर प्लस दूसरों पे माइनस। प्लस आई वाला क्या करेगा, अपने ऊपर प्लस दूसरों पे माइनस। और ये जो माइनस चार्ज है ये दूरी बढ़ने पर कम होता जाता है, delta minus, double delta minus और ट्रिपल डेल्टा माइनस, ठीक है। ये डेल्टा माइनस मतलब क्या है, थोड़ा negative charge, triple delta double delta क्या है, बहुत थोड़ा नेगेटिव चार्ज, और ट्रिपल डेल्टा मतलब बहुत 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 थोड़ा नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो ये चीज हमारे पास है। प्लस आई इफेक्ट वाला क्या करेगा, अपने ऊपर प्लस दूसरों पे माइनस। इसी तरीके से अगर किसी मॉलिक्यूल में कोई माइनस आई वाला ग्रुप है तो ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपने ऊपर माइनस, दूसरों पे plus, delta plus, double delta plus और ट्रिपल डेल्टा प्लस। चार्ज की दूरी, दूरी के साथ चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है, इंटेंसिटी है, वो दूरी बढ़ने के साथ कम होती जाती है, ठीक है। तो ये हमारे पास यहां पर चीजें हैं। चलो बहुत बेसिक बातें, हर कोई जानता है, अच्छी बात है, ठीक है। चलिए ओके, अब देखो इंडक्टिव इफेक्ट में हमको ध्यान रखना है माइनस आई इफेक्ट की सीरीज। अब बेटा प्लीज ध्यान से सुनिए, माइनस आई इफेक्ट बच्चों देखो, माइनस आई इफेक्ट बहुत सारे बच्चों के साथ जब क्लासरूम में इंटरेक्ट करते हैं तो बच्चों के साथ ये चीज समझ में आती है कि बच्चे कई बार पहचान ही नहीं पाते कि इस ग्रुप का माइनस आई होगा प्लस आई होगा। तो देखिए हमेशा बच्चों को हम ये चीज समझाते हैं कि पहले माइनस आई इफेक्ट होगा किसका, पहले इसको कॉमन सेंस से समझो। बेटा देखो माइनस आई का मतलब है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। माइनस आई का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप।
अब बेटा कौन बंदा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, कौन सा बंदा बच्चों इलेक्ट्रॉन खींचेगा, पहले इसको समझो। सबसे पहले जिसके ऊपर प्लस चार्ज है, अगर किसी एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है सर्टेनली वो इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ठीक है। दूसरी चीज इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, बच्चों electronegative atom <coughs> oxygen, halogen, nitrogen, ये भी बच्चों इलेक्ट्रॉन खींचते हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों वो सारे फंक्शनल ग्रुप जिनमें क्या मौजूद है, पोलर पाई बॉन्ड। ये पोलर पाई बॉन्ड बड़ी आवश्यक चीज होती है। दो डिफरेंट एटम के बीच में पाई बॉन्ड, दो डिफरेंट एटम के बीच में पाई बॉन्ड, NO2 में पाई बॉन्ड होता है, पोलर पाई बॉन्ड होता है, ठीक है, ये चीज। तो पोलर पाई बॉन्ड वाले बंदे, ये भी चीज। और साथ साथ और कौन बच्चों, carbon carbon multiple bond, carbon carbon double bond, carbon carbon triple bond, benzene ring का भी बेटा माइनस आई इफेक्ट होता है because they are electronegative atom, ठीक है। तो carbon carbon double bond, carbon carbon triple bond और बेंजीन रिंग, इनका भी बच्चों माइनस आई इफेक्ट होता है, कम होता है लेकिन होता है। तो सब लोग मेरे साथ फिर से बताइए किस किस का बच्चों माइनस आई इफेक्ट होगा। दोस्तों माइनस आई इफेक्ट होता है हमारा सबसे पहले ऐसे एटम जिनके ऊपर प्लस चार्ज है, किसी ग्रुप में, किसी फंक्शनल ग्रुप में अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है जैसे NH2, OH, OR, ether group, ये सब, ठीक है। इसके अलावा पोलर पाई बॉन्ड जैसे NO2, CN, HSO3, aldehyde, ketone, ये सब बच्चों। और इसके अलावा फिर कार्बन कार्बन मल्टीपल बॉन्ड, ठीक है। ये माइनस आई इफेक्ट होता है, इन ग्रुप्स का माइनस आई इफेक्ट होता है। पहचानना सीखो पहले, पहले बच्चों प्लीज पहचानना सीखिए, ये जरूरी है, ठीक है। चलिए ओके ग्रेट। अब बच्चों हमने इस सीरीज को आपके लिए लिखा हुआ है। अब दोस्तों हमने इस सीरीज को लिखा हुआ, अब इस सीरीज को जल्दी से लिख लेते हैं। देखो सबसे पहले इस सीरीज में कौन है सर, सबसे पहले है पॉजिटिवली चार्ज एटम, और ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज होगा तो माइनस आई भयानक होगा, तो O प्लस एन प्लस बहुत ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद कौन है फिर NO2 है, फिर HSO3 है, CN है, NO2, HSO3, CN। Neutral functional group में, आई रिपीट बेटा, न्यूट्रल फंक्शनल ग्रुप में सबसे तगड़ा माइनस आई इफेक्ट NO2 का होता है। न्यूट्रल फंक्शनल ग्रुप, देखो इन सब पे तो चार्ज है, न्यूट्रल फंक्शनल ग्रुप में सबसे तगड़ा माइनस आई इफेक्ट NO2 का होता है, हम उसको बहुत रिस्पेक्ट के साथ देखते हैं इसीलिए, ठीक है। तो NO2 का बेटा माइनस आई होता है। इसके बाद HSO3 CN, ठीक है। उसके बाद कार्बोनिल कंपाउंड्स वगैरह आ जाते हैं, carboxylic acid derivative, aldehyde, ketone, ये सब चीजें आ जाएंगी। फिर हमारे पास हैलोजेंस वगैरह हैं, और उसके बाद हमारे पास O R O H, O R O H and then carbon carbon triple bond and then NH2। यहां पर बेटा याद रखना कि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑल्दो नाइट्रोजन से कम होती है, लेकिन sp हाइब्रिडाइज कार्बन, कौन बेटा, sp हाइब्रिडाइज कार्बन, बॉर्नविटा पी करके हम क्या कहते हैं, कार्बन वैसे तो इलेक्ट्रोनेगेटिव कम होता है, लेकिन sp हाइब्रिडाइज कार्बन हम कहते हैं भाई बॉर्नविटा की शक्ति से, बॉर्नविटा पीने के बाद नाइट्रोजन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाता है, ठीक है। बट कौन सा नाइट्रोजन, sp3। तो sp hybridise carbon sp3 nitrogen से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ठीक है। तो ये चीज हमारी, और उसके बाद फिर बेंजीन, फिर डबल बॉन्ड, ये सब चीजें आ जाती है। तो ये बच्चों हमारे पास है। इस सीरीज को भी याद रखना बड़ा आसान होता है। ओए नए नए, ओए नए नए शर्मा ने, ओए नए नए शर्मा ने नई साली से, नई साली से कार, ये सब बेटा कार्बोनिल ग्रुप्स है तो इनको हम कहने कह दिए कार, ठीक है, कार। फिर उसके बाद हेलीकॉप्टर, हेलोजन है तो हेलीकॉप्टर, हेलोजन है तो बेटा हेलीकॉप्टर। ओए नए नए शर्मा ने नई नई साली से कार, हेलीकॉप्टर, ठीक है, और, और एल्कोहल मांगा। देखो हमने कहा कि भाई देखो नए नए हमारे जो शर्मा जी हैं उन्होंने नई नई साली से, नई नई शादी हुई है तो नई नए जोश में आकर के नई नई साली से पहले कार मांगी, फिर हेलीकॉप्टर मांगा, फिर उसके बाद वो नीचता की हद पे उतर आए, फिर उन्होंने एल्कोहल मांग लिया। जैसे उन्होंने एल्कोहल मांगा तो हमें समझ में आ गया भाई जी ये शर्मा जी अब बहुत ज़्यादा एकदम खराब हो रहे हैं, इनको तो सबक सिखाना पड़ेगा। तो उनसे गुस्सा करके हमने अलकायदा को बुला दिया। हमने किसको बुला दिया? अलकायदा को। अलकायदा, अलकायदा को हमने बुलाया। अलकायदा ने बेंजीन पे, अलकायदा ने बेंजीन को हराया, ठीक है, अलकायदा ने बेंजीन को हराया, ठीक है। बहुत ही बेटा सीधी सी बात है, अलकायदा ने बेंजीन को हराया। भाई देखिए अलकायदा कहीं का गुस्सा कहीं निकाल सकता है, भाई पुतिन को गुस्सा आता है यूक्रेन पे चार मिसाइलें दाग देता है, आज घर में खाना अच्छा नहीं बना, चार मिसाइलें यूक्रेन पे दाग दी। इसी तरीके से शर्मा जी की करतूत के कारण अलकायदा ने बेंजीन के ऊपर अपना गुस्सा निकाल दिया, ठीक है। ये चीज हम Chemistry पे अपना गुस्सा कहाँ निकालें, बेंजीन पे निकालेंगे, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों माइनस आई इफेक्ट है। बेटा देखो सीरीज आप भूल सकते हो एग्जाम में, क्योंकि इतना सारा प्रेशर रहता है, इतने सारे चैप्टर्स होते हैं, सीरीज भूल सकते हो, बट ये लॉजिक बेटा याद रखिए, ठीक है। Positively charge atom, electronegative atom, polar pi bond, carbon carbon multiple bond, ये सब चीजें, ठीक है। चलिए ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। तो इन सब का बच्चों माइनस आई इफेक्ट होता है। माइनस आई इफेक्ट वाला कौन होता है? इलेक्ट्रॉन खींचने वाले बंदे। अब बात करते हैं किसका, जिनका प्लस आई इफेक्ट है, इलेक्ट्रॉन रिपेलिंग ग्रुप। ऐसे एटम और ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन रिपेल करते हैं, इलेक्ट्रॉन रिपेल करते हैं। हमने बच्चों को बता रखा है सर इलेक्ट्रॉन रिपेल करने वाला बंदा अपने ऊपर प्लस और दूसरों पे माइनस चार्ज लाएगा, ठीक है, ये चीज। अब समझो बेटा कौन बंदा इलेक्ट्रॉन रिपेल करेगा, कौन बंदा बच्चों इलेक्ट्रॉन रिपेल करेगा। देखो सबसे पहली बात तो नेगेटिवली चार्ज एटम। देखो अगर किसी एटम पे नेगेटिव चार्ज है तो वो इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा, क्योंकि चार्ज दर्द की तरह होता है। हम हमेशा बच्चों को बताते हैं बेटा चार्ज दर्द की तरह है। Chemistry में चीजें स्टेबल होना चाहती है और स्टेबिलिटी कब आएगा? जब चार्ज कम होगा। तो नेगेटिव चार्ज वाला बंदा <laughs> और इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेगा तो नेगेटिव चार्ज बढ़ जाएगा, स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। तो नेगेटिव चार्ज वाला बंदा क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा। तो वो सारे एटम जिनमें नेगेटिव चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन रिपेल करेंगे। अच्छा, इलेक्ट्रॉन रिपेल में भी याद रखना बेटा कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, दोस्तों less electronegative atom, less electronegative atom का रिपल्शन अधिक होगा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का रिपल्शन कम होगा। सी माइनस का प्लस आई ज्यादा है, ओ माइनस का प्लस आई कम है, क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है। इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का deep down the heart, deep down the heart electron के लिए प्यार होता है, मोहब्बत होता है, इलेक्ट्रॉन को पसंद करता है, तो उसको रिपेल, उसके साथ नफरत उतना ज्यादा नहीं कर पाएगा। लेकिन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम आराम से रिपेल करेगा। तो सबसे पहले कौन इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेंगे? नेगेटिवली चार्ज एटम और ग्रुप।
नेगेटिवली चार्ज बेटा एटम और ग्रुप, उनका प्लस आई इफेक्ट होगा। और बच्चों क्या होगा, pure hydrocarbon, pure hydrocarbon, pure hydrocarbon chain, pure hydrocarbon chain with single bond, with single bond, ठीक है बेटा, with single bond, pure hydrocarbon chain with single bond. बच्चों प्योर कार्बन हाइड्रोजन की जो चेन है सिंगल बॉन्ड वाली, उनका भी बच्चों प्लस आई इफेक्ट होगा, इस चीज को भी हमको ध्यान रखना है, ठीक है। यहां पर याद रखना प्योर हाइड्रोकार्बन चेन होनी चाहिए, मतलब कुछ और उसमें नहीं होना चाहिए, सिर्फ कार्बन हाइड्रोजन होनी चाहिए, तभी बच्चों प्लस आई इफेक्ट होगा, इसका प्लस आई इफेक्ट होगा। लेकिन अगर मान लीजिए उसमें कोई और एटम आ गया, जैसे कि यहाँ पे ऑक्सीजन आ गया, तो इसका माइनस आई इफेक्ट लेते हैं। आई एम सेइंग प्योर मतलब सिर्फ कार्बन हाइड्रोजन होना चाहिए और सिंगल बॉन्ड, तभी बच्चों उसका प्लस आई इफेक्ट लेंगे। अगर वहां पे कोई और ग्रुप आ गया तो माइनस आई हो जाता है, ये चीज। अब देखो बेटा किसका प्लस आई इफेक्ट है, समझ लेते हैं। सबसे पहले होगा सी माइनस, क्योंकि कार्बन है, नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन रिपेल करेगा। सी माइनस, फिर एन माइनस, फिर ओ माइनस, उसके बाद सी ओ माइनस, क्योंकि ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है विद नेगेटिव चार्ज, तो ये भी प्लस आई इफेक्ट ही शो करेगा। C minus, N minus, O minus, C O minus. और उसके बाद बेटा three degree alkyl group, tertiary alkyl group, secondary alkyl group, primary alkyl group, ठीक है। ये चीज जितनी बड़ी कार्बन की चेन होगी, जितनी बड़ी कार्बन की चेन होगी उसका प्लस आई इफेक्ट उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है, ये चीज। अगली चीज बच्चा ये भी याद रखना कि आइसोटोप इफेक्ट भी याद रखना। ट्राइट्रियम वाले एल्काइल ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट ड्यूटेरियम वाले से अधिक होता है और ड्यूटेरियम वाले का हाइड्रोजन वाले से अधिक होता है। प्लस आई इफेक्ट में ये ऑर्डर भी याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है। आइसोटोपिक इफेक्ट काफी कई बार बच्चों को JEE Main सवाल में उलझाता है। कार्बन ट्राइट्रियम बॉन्ड का प्लस आई अधिक होगा कार्बन ड्यूटेरियम से और कार्बन ड्यूटेरियम का अधिक होगा कार्बन हाइड्रोजन से, ठीक है। इसके पीछे के लॉजिक को समझने की कोशिश मत करिए बेटा, काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है, आप कंफ्यूज ज्यादा हो जाते हैं और मतलब बच्चे फालतू में परेशान हो जाते हैं चीजें। तो बस ये याद रखिए कि आइसोटोप में हायर आइसोटोप, हैवियर आइसोटोप का प्लस आई इफेक्ट अधिक होता है, ठीक है, ये चीज है। चलिए साहब, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। चलिए अब इंडक्टिव इफेक्ट समझ में आ गया है, ठीक है, इंडक्टिव इफेक्ट समझ में आ गया है। किसका इंडक्टिव इफेक्ट है ये बच्चों को समझ में आ गया है। अगर इंडक्टिव इफेक्ट समझ में आ गया है तो अब आते हैं बच्चों एप्लीकेशन ऑफ इंडक्टिव इफेक्ट पे। Application of inductive effect, sir ji application of inductive effect. देखिए जो इफेक्ट इंडक्टिव इफेक्ट का है कुछ उसी तरह का इफेक्ट दूसरे इफेक्ट भी करेंगे। मतलब जो काम प्लस आई कर रहा है वही काम प्लस एम भी करेगा, वही काम प्लस एच भी करेगा। तो सारे इफेक्ट, सारे इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट एक ही तरीके से ऑपरेट करते हैं। हाँ, उनकी इंटेंसिटी बच्चों कम ज्यादा होती है, लेकिन उनके काम करने का तरीका एक ही जैसा होता है। जैसे कि दोस्तों अगर हम लोग बातचीत करते हैं, जैसे कि दोस्तों अगर हम बातचीत करते हैं इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में, अगर हम बातचीत करें तो सबसे पहले याद रखना रिएक्शन इंटरमीडिएट, रिएक्शन इंटरमीडिएट में याद रखिएगा, रिएक्शन इंटरमीडिएट में याद रखिएगा। हम बच्चों को बताते हैं sir A negative C positive, A negative C positive. हम बच्चों को बस ये बताते हैं A negative C positive. C positive याद रखना बहुत आसान है भाई, कंप्यूटर का जमाना है तो सी प्लस, सी प्लस कंप्यूटर का जमाना है सर, सी प्लस ना, सी प्लस प्लस लैंग्वेज वगैरह सब सीखते हैं, चीजें पुरानी हो गई है लेकिन तब भी सी प्लस। ओके, तो कार्ब एनायन को क्या पसंद है? Stability of carb anion, stability of carb anion, stability of carb anion increase by minus I effect. अगर कार्ब एनायन से एक ऐसा ग्रुप अटैच है जो माइनस आई इफेक्ट लगाता है तो वो उसकी स्टेबिलिटी को इनहेंस करेगा। क्यों? क्योंकि माइनस आई इफेक्ट वाला क्या करता है, इलेक्ट्रॉन खींचता है, और इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो नेगेटिव चार्ज जो होगा वो कम हो जाएगा। समझ सकते हैं हम लोग, जैसे कि हमारे पास ये कार्ब एनायन है, इससे हमने एक ग्रुप लगा दिया माइनस आई इफेक्ट वाला, तो माइनस आई वाला क्या करता है सर, अपने ऊपर नेगेटिव और इसके ऊपर पॉजिटिव, तो ये इसके ऊपर हल्का प्लस चार्ज जनरेट करके इसके चार्ज को कम कर रहा है, और चार्ज दर्द की तरीके से होता है, चार्ज कम होने से स्टेबिलिटी बढ़ती है। ठीक है, तो stability of carbanion enhance by minus I effect and stability of carbocation, and बच्चों stability of carbocation, stability of carbocation increase by plus I effect. Sir ji carbocation की स्टेबिलिटी प्लस आई इफेक्ट से बढ़ेगी। बहुत ही आसान सी बात है। अगर हमारे पास कार्बोकेटाइन है और उससे ग्रुप लगा हुआ है जिसका कि क्या है, प्लस आई इफेक्ट। अगर हमारे पास एक कार्बोकेटाइन है जिसका कि एक ग्रुप लगा हुआ है जिसका कि प्लस आई इफेक्ट है, बच्चों plus I effect, plus I effect क्या करता है, इलेक्ट्रॉन रिपेल करता है। इलेक्ट्रॉन रिपेल करके अपने ऊपर प्लस, दूसरों पे माइनस चार्ज। तो ये इसके ऊपर माइनस चार्ज जनरेट करके, दोस्तों ये इसके ऊपर माइनस चार्ज जनरेट करके इसके पॉजिटिव चार्ज को कम कर रहा है। और अगर पॉजिटिव चार्ज कम होगा, अगर बच्चों चार्ज कम होगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी। चार्ज दर्द की तरीके से, चार्ज और दर्द कम करने से राहत मिलती है। ठीक है, ये चीज। तो stability of carb anion increase by minus I effect and carbocation increase by plus I effect. इसका रिवर्स अगर होगा तो उल्टा इफेक्ट हो जाएगा। अगर प्लस आई इफेक्ट लगेगा तो स्टेबिलिटी कम होगी, यहां पर बच्चों माइनस आई इफेक्ट लगेगा तो स्टेबिलिटी कम होगी। ठीक है, ये चीज भी हम लोग याद रखेंगे। बहुत अच्छी बात। ठीक है साहब, ये सारी चीजों को हमने जल्दी जल्दी से रिकॉल करना है। लास्ट में बहुत ही प्यारे प्यारे उम्दा बच्चों सवाल हम लोग कराएंगे, ये चीज भी है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए सर अब आते हैं हम लोग कहां पर, सर रेजोनेंस इफेक्ट के बारे में बातचीत करते हैं। क्योंकि खेल बच्चों इस माइंड मैप सीरीज का यह है कि जल्दी से जल्दी बच्चों का समय का सदुपयोग करते हुए वो किसी भी स्टेट पे है, इलेवेंथ की स्टेट पे है, ट्वेल्थ की स्टेट पे है, वो JEE Main फर्स्ट अटेम्प्ट है, JEE Main सेकंड अटेम्प्ट है, एडवांस है, कहीं पर भी है, तो जल्दी से जल्दी सारे कंसेप्ट को रिकलेक्ट करने के लिए हम ये सीरीज बनाए हुए हैं। चलिए जल्दी से आते हैं बच्चों रेजोनेंस इफेक्ट पे। देखिए भाई रेजोनेंस क्या है?
बच्चों रेजोनेंस एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें कि हम मॉलिक्यूल के एक से ज्यादा लुईस स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। Resonance is a phenomena in which molecule is represented by more than one Lewis structure to explain all its properties correctly. Molecule में एक से ज्यादा लुईस स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करने के लिए, तो ये हमारा कहलाता है क्या, रेजोनेंस। ठीक है, ये चीजें। अब देखिए बच्चों, अगर हम रेजोनेंस की बात करें तो रेजोनेंस शुरुआत में बच्चों बेंजीन रिंग में डिस्कवर होता है, ठीक है, फिर हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना सीखते हैं, वो सारी चीजें हम लोगों को पता है। रेजोनेंस कब होगा, किस मॉलिक्यूल में बच्चों रेजोनेंस होगा, ये समझिएगा। देखिए थ्योरेटिकली तो ये कहा जाता है कि रेजोनेंस तब होगा अगर बच्चों मॉलिक्यूल में एटम के पास क्या है, पी ऑर्बिटल है, तो पी ऑर्बिटल है और प्लेनारिटी है। सो पी ऑर्बिटल और प्लेनारिटी का होना, presence of p orbital over atom and planarity का होना, ये रेजोनेंस की बच्चों इंपॉर्टेंट नेसेसरी कंडीशन है। ठीक है, नेसेसरी कंडीशन फॉर रेजोनेंस। अब सवाल ये आता है कि सर पी ऑर्बिटल कैसे पता करेंगे? बच्चों किसी भी एटम के पास पी ऑर्बिटल तब होगी जब उसकी हाइब्रिडाइजेशन या तो sp या फिर sp2 है। sp वाले के पास दो पी ऑर्बिटल होती है और sp2 वाले के पास एक पी ऑर्बिटल होती है। sp3 वाले के पास पी ऑर्बिटल नहीं होती है। तो अगर किसी एटम की हाइब्रिडाइजेशन sp3 है तो वहां पे रेजोनेंस नहीं होता है। ठीक है, ये चीज, ये बच्चों कंडीशन होती है किताबी, लेकिन असलियत में बच्चों अगर हम बातचीत करें, असलियत में अगर हम बातचीत करें तो इस कंडीशन को अप्लाई करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसीलिए हमने बच्चों के लिए थोड़ी सी एक आसान सी कंडीशन बना रखे होते हैं। कौन सी सर आसान सी कंडीशन होती है सर? ये, ठीक है दोस्तों, हमारे हिसाब से जो कंडीशन जो बढ़िया होती है वो बच्चों ये रहती है। हमारे हिसाब से जो बच्चों के लिए जो बेटर कंडीशन होती है वो ये होती है। बेटर कंडीशन जो रेजोनेंस को पहचानने के लिए होती है, condition for resonance in molecule, condition for resonance in molecule, condition for resonance in molecule. बच्चों मॉलिक्यूल में रेजोनेंस की जो कंडीशन है वो ये होती है। क्या क्या सर? अल्टरनेट पाई बॉन्ड। अगर मॉलिक्यूल में सर अल्टरनेट पोजीशन पे सर पाई बॉन्ड है, ठीक है, अल्टरनेट पाई बॉन्ड है तो वो रेजोनेंस करते हैं। ठीक है, next to pi bond, next to pi bond, next to pi bond atom contain, next to pi bond atom contain positive charge, negative charge, lone pair, unpaired electron, unpaired electron. बच्चों पाई बॉन्ड के बगल वाले एटम के पास अगर ये तीन चीजें हैं, क्या क्या सर? सर मान लीजिए सर पाई बॉन्ड के बगल वाले एटम के पास plus charge, minus charge, lone pair या फिर अकेला इलेक्ट्रॉन है, तो ऐसे में भी वो रेजोनेंस करेगा। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन दोस्तों, यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या होती है? Next to empty p orbital. बच्चों next to empty p orbital, next to empty p orbital, next to empty p orbital, Atom contain, atom contain lone pair और पाई बॉन्ड। बहुत बड़ी बात, ठीक है, बहुत बड़ी बात। ये कंडीशन सर काफी बढ़िया होती है, अच्छे लेवल पे सर ये कंडीशन होती है। ये कंडीशन सर काफी बढ़िया होती है, अच्छे लेवल पे होती है। कैसे सर होती है समझाता हूँ मैं आपको, कैसे होती है भाई समझाता हूँ मैं आपको। जैसे कि दोस्तों अगर मान लीजिए अपने पास ये है सीन, जैसे कि दोस्तों अपने पास ये सीन है, देखो कार्बोकेटायन और न्यूट्रल बोरॉन, बच्चों देखिए कार्बोकेटायन और न्यूट्रल बोरॉन, ठीक है, कार्बोकेटायन और न्यूट्रल बोरॉन के पास एमटीपी ऑर्बिटल होती है। तो जो थर्ड कंडीशन है ये कार्बोकेटायन न्यूट्रल बोरॉन में ही लगेगी। तो कार्बोकेटायन के बगल में अगर लोन पेयर है, बढ़िया सा रेजोनेंस होगा। कार्बोकेटायन के बगल में अगर लोन पेयर है, बहुत अव्वल दर्जे का सर रेजोनेंस होगा, ठीक है, ये चीज। भाई बोरॉन के बगल में अगर नाइट्रोजन है, बहुत अव्वल दर्जे का रेजोनेंस होगा, ठीक है। बोरॉन के बगल में अगर नाइट्रोजन है, बहुत अव्वल दर्जे का सर रेजोनेंस होगा। ये सब कंडीशंस हमको याद रखनी होती है, ठीक है। और या फिर बच्चों पाई बॉन्ड, या फिर पाई बॉन्ड, बोरॉन के बगल में अगर बच्चों पाई बॉन्ड है या कार्बोकेटायन के बगल में अगर पाई बॉन्ड है तो भी बच्चों हमारी ये कंडीशन लगेगी। तो इन सभी मॉलिक्यूल में सर रेजोनेंस होगी, क्योंकि कार्बोकेटायन और न्यूट्रल बोरॉन के पास एमटीपी ऑर्बिटल है जो लोन पेयर के साथ रेजोनेंस कर सकती है, जो लोन पेयर के साथ रेजोनेंस कर सकती है, लोन पेयर के साथ रेजोनेंस कर सकती है, और बहुत अव्वल दर्जे का रेजोनेंस होता है। It's a very good quality resonance, ठीक है साहब। ये चीजें, ये सब चीजें यहाँ पर हो जाती हैं। तो alternate pi bond, we all know that, like in case of benzene, pi bond के बगल में लोन पेयर जैसे कि फिनॉल वगैरह में होता है, एनिलीन वगैरह में होता है। और तीसरा कंडीशन ये, इसको बेटा याद रखना, कभी भी बोरॉन, बोरॉन न्यूट्रल होना चाहिए, और या फिर कार्बोकेटायन के बगल में लोन पेयर या पाई बॉन्ड है तो रेजोनेंस होता है, और ऐसे में कार्बोकेटायन को बहुत अच्छी बच्चों स्टेबिलिटी आ जाती है। ये बहुत अच्छी क्वालिटी का रेजोनेंस होता है। It's a very very stable carbocation. Do remember guys, it's a very very stable carbocation. ये carbocation one of the best carbocation में से एक होता है, क्योंकि रेजोनेंस के बाद, क्योंकि बच्चों रेजोनेंस के बाद, क्योंकि रेजोनेंस के बाद you can see that carbon का ऑक्टेट पूरा हो जा रहा है, और कार्बोकेटायन के लिए ऑक्टेट पूरा करना इज लाइक चार धाम की यात्रा करना। उसने अपना चार धाम की यात्रा पूरी कर ली, उसको अब स्वर्ग का द्वार उसके लिए खुल गया है। ये चीज यहाँ पर तो बहुत स्टेबल कार्बोकेटायन होता है, कभी भी कार्बोकेटायन के बगल में अगर लोन पेयर आता है तो, ठीक है। अभी सवालों में हम लोग इस चीज को ध्यान रखेंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो रेजोनेंस क्या है सर? रेजोनेंस है एक ऐसा फिनोमेना जिसमें हम मॉलिक्यूल के एक से ज्यादा लुईस स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं to explain all its properties correctly. उसकी सारी बच्चों प्रॉपर्टीज को करेक्टली एक्सप्लेन करने के लिए हम एक मॉलिक्यूल के एक से ज्यादा लुईस स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहे हैं। This is resonance.
ठीक है। कोई भी एक स्ट्रक्चर से मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टीज नहीं एक्सप्लेन होती तो हम कई सारे स्ट्रक्चर सर हम ड्रॉ करते हैं, ठीक है। जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं they are called resonating structures, they are hypothetical, the real structure is average of these structure and this is called resonance hybrid, ठीक है। ये हमारी कुछ कुछ बातें होती हैं जिसको आप देख सकते हैं। चलिए साहब, okay, condition for structure to be resonating structure. अब देखिए बच्चों, इस बार JEE Main 2023 में एक सवाल आया था कि हमसे पूछा गया था इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी बताइए, कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है। तो ये जो कंडीशंस हम लोग बता रहे हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का स्टेबिलिटी ऑर्डर, या कोई स्ट्रक्चर रेजोनेटिंग है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है या नहीं है, how to prove that given structure is a resonating structure, ये सब कंडीशंस आपको याद होनी बहुत बहुत आवश्यक है। अब जो मैं तीन स्लाइड आपके सामने बच्चों शो कर रहा हूं, you have to remember them as such. आपको बच्चों इन स्लाइड को एज सच बच्चों पूरा का पूरा याद करना पड़ेगा। सर क्या चीज है हमारे पास? सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, how to prove कि that given structure is a resonating structure. जो भी स्ट्रक्चर हमको गिवन है ये कैसे प्रूव करें कि सर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। देखिए सबसे पहली बात, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में बच्चों कभी भी एटम की पोजीशन चेंज नहीं होगी। In case of resonating structure position of atom does not change. ये बात सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में एटम की पोजीशन फिक्स रहेगी। एटम की पोजीशन कहां चेंज होती है? टॉटोमेरिज्म में, ठीक है, ये चीज। अगली चीज बच्चों, सभी resonating structure should be proper Lewis structure, all resonating structure should be proper Lewis structure. सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन ये अपनी औकात के अंदर रहेंगे, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कैरी नहीं कर सकते हैं। कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के पास बच्चों कभी भी आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन अगर हुए तो मामला खराब है, गलत है, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं होगा, क्योंकि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में proper Lewis octet rule follow होना किसके लिए? कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के लिए। फास्फोरस, सल्फर तो चार से ज्यादा बॉन्ड बना सकते हैं, लेकिन carbon, nitrogen, oxygen second period वाले बंदे कभी भी आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कैरी नहीं करेंगे, they can not expand their octet, ठीक है। तो they must follow octet rule. कौन? कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, ये सब। अच्छी बात है। और अगली चीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, इन ऑल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ चीजें कांस्टेंट होगी क्या? सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में से sum of pi bond and lone pair, charge, charge, सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड और लोन पेयर का सम और चार्ज ये कांस्टेंट होना चाहिए, और नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी बच्चों कांस्टेंट होना चाहिए। तो ये कुछ कंडीशंस अगर वॉयलेट होती हैं तो आप कह सकते हो आपका जो गिवन स्ट्रक्चर है सर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है। क्या चीज मैंने बोला बच्चों? मैंने कहा कि भाई एटम की पोजीशन बदलनी नहीं चाहिए। क्या मैंने बोला सर? मैंने कहा कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के पास चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं होने चाहिए। क्या मैंने बोला sir? Total charge, total number of unpaired electron and pi bond lone pair का सम कांस्टेंट होना चाहिए। ये कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए और इसके ऊपर भाई एग्जामिनर सवाल बना रहे हैं आजकल, ये कंडीशंस आपकी चेक करवा रहे हैं वो आजकल, ठीक है। अगली चीज, चलिए साहब बहुत अच्छी बात है।
अगली चीज, stability order of resonating structure. हमको अगर बच्चों कुछ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिए हुए हैं तो उनकी स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या है। देखिए बच्चों को जब हम पढ़ाते हैं तो कई बार बच्चों का सवाल होता है सर किसी मॉलिक्यूल के कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगे, क्या इसका कोई फॉर्मूला है? आंसर है नहीं बच्चों। देखिए किसी मॉलिक्यूल के कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं इसको जान के भी आपने कुछ नहीं करना है। आपको मतलब होता है किससे, स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से। हम किसी मॉलिक्यूल के आलतू फालतू स्ट्रक्चर बना दे उसका कोई मतलब नहीं। जैसे हम लोग बेंजीन के दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, लेकिन बेंजीन के टोटल पाँच होते हैं, बट जो बाकी तीन स्ट्रक्चर है दे आर लेस स्टेबल, उनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता है, दे आर फालतू स्ट्रक्चर। तो हमें सिर्फ स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से मतलब होता है। अब कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर स्टेबल है ये कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए कुछ रूल्स होते हैं और इन रूल्स को हमने इसी सीक्वेंस में याद रखना है। सीक्वेंसिंग इज इंपॉर्टेंट दोस्तों, यहाँ पर क्या, sequencing of these rule is important. हमें इन रूल्स को इसी सीक्वेंस में ही अप्लाई करना है। सबसे पहले बच्चों याद रखिएगा, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें पाई बॉन्ड अधिक है, दोस्तों वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें पाई बॉन्ड अधिक है वो ज्यादा स्टेबल होगा, और ये पॉइंट सबसे पहले देखते हैं। Resonating structure which has higher number of covalent bond, और कोवेलेंट बॉन्ड में आप सिर्फ पाई बॉन्ड को गिनिए, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें पाई बॉन्ड अधिक है वो ज्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। इसके बाद non polar structure, non polar मतलब जहां पे चार्जेस कम है, non polar structure polar structure से ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। उसके बाद बच्चों क्या देखना है सर, पोजीशन ऑफ चार्ज, कि अगर मान लीजिए दो स्ट्रक्चर में चार्जेस सेम है, मतलब कुछ certain positive certain negative charge है, अगर मान लीजिए बच्चों कुछ स्ट्रक्चर में चार्जेस की संख्या सेम है, तो हम वहां पर कैसे प्रोसीड करेंगे बच्चों, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें चार्ज बेटर जगह पे है, मतलब negative charge over more electronegative atom and positive charge over less electronegative atom, such structures are more more such structures are more stable, ठीक है, अच्छी बात है। अगली चीज, attraction should be more, repulsion should be less. ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें कि अपोजिट चार्ज पास पास है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें अपोजिट चार्ज पास है वो ज्यादा स्टेबल होगा, और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें सिमिलर चार्ज दूर दूर है वो ज्यादा स्टेबल होगा। बच्चों याद रखना इन चारों पॉइंट्स को हमने इसी सीक्वेंस में ही अप्लाई करना है। आपने अगर सीक्वेंसिंग बदली तो मैटर खराब हो जाएगा। बच्चों ये सारे पॉइंट्स को पहले हम समराइज कर रहे हैं और उसके बाद इन सभी पॉइंट्स के ऊपर बहुत उम्दा क्वालिटी के आपके लिए क्वेश्चन है, आपको मजा आएगा। बट पहले जल्दी से इन सारे पॉइंट्स को हमने रिकॉल करने हैं, ठीक है। तो क्या मैंने बोला, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी में पहले क्या देखते हैं, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड, फिर क्या देखते हैं हम लोग, चार्जेस की मात्रा, नॉन पोलर कम चार्ज वाला स्टेबल होगा पोलर से। उसके बाद वो स्ट्रक्चर जिसमें चार्ज बेटर जगह पे है, मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज इज सूटेबल, कम इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पॉजिटिव चार्ज सूटेबल। और उसके बाद लास्ट में क्या देखते हैं सर, अपोजिट चार्ज अगर पास है तो बेटर है और सिमिलर चार्ज अगर दूर है तो बेटर है, ठीक है। ये चीज attraction should be more, repulsion should be less, ये चीज है। अच्छा, ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। These are the most important point for resonance. बच्चों रेजोनेंस के एप्लीकेशन में रेजोनेंस का जो इफेक्ट होता है उसमें बच्चों ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पाए जाते हैं। क्या सर पॉइंट्स है हमारे पास, आइए जल्दी समझते हैं। देखिए बच्चों, जब हम लोग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहे होते हैं तो हमारे को कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी होती है। क्या गाइडलाइन फॉलो करनी है भाई? देखो सबसे पहली चीज, अगर मान लीजिए किसी रेजोनेंस पोजीशन पर एक से ज्यादा पाई बॉन्ड है तो रेजोनेंस में बच्चों याद रखना आपने सिर्फ एक ही पाई बॉन्ड को डीलोकलाइज करोगे, दूसरा पाई बॉन्ड अपनी जगह स्थिर रहेगा। क्या मैं बोल रहा हूं कि अगर मान लीजिए किसी एटम के पास एक से ज्यादा पाई बॉन्ड है तो रेजोनेंस में सिर्फ एक ही पाई बॉन्ड भाग करेगा, दूसरे पाई बॉन्ड अपनी जगह पे बच्चों स्थिर रहेंगे। ठीक है, ठीक है। If at conjugate position more than one pi bond is there, second वाला पॉइंट हम लोग लिखे हुए हैं, ठीक है। If at conjugate position more than one pi bond is present then only one pi bond will involve in resonance. ठीक है, अगर एक से ज्यादा पाई बॉन्ड है तो रेजोनेंस में सिर्फ एक ही पाई बॉन्ड भाग लेगा, भाग लेने से मतलब है डीलोकलाइज करेगा, दूसरा पाई बॉन्ड स्थिर रहेगा। ये पाई बॉन्ड अपनी जगह पे पहले भी जैसे है वैसे ही बच्चों बाद में भी रहेगा, वो अपनी पोजीशन को मूव नहीं करेगा। ठीक है, अगली चीज क्या, अगर किसी कंजुगेट पोजीशन पर एक से ज्यादा लोन पेयर है तो रेजोनेंस में सिर्फ एक ही लोन पेयर डीलोकलाइज होगा, दूसरा लोन पेयर स्थिर रहेगा। जैसे कि अगर हम इस मॉलिक्यूल पे आए, जैसे कि अगर हम इस मॉलिक्यूल पे आए तो बच्चों इस मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर हैं। कहने को तो यहाँ पे ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर है, लेकिन रेजोनेंस में सिर्फ एक ही लोन पेयर भाग लेगा, क्योंकि दूसरा लोन पेयर जो होगा ना वो परपेंडिकुलर पी ऑर्बिटल में होगा। दूसरा लोन पेयर बच्चों परपेंडिकुलर पी ऑर्बिटल में होगा। ये लोन पेयर डीलोकलाइज होगा, एक लोन पेयर को आपने मूव कराना है, दूसरा लोन पेयर अपनी जगह स्थिर रहेगा। ठीक है, ये चीज। तो अगर किसी कंजुगेट पोजीशन पे किसी एटम के पास एक से ज्यादा लोन पेयर है तो सिर्फ एक ही लोन पेयर डीलोकलाइज होगा, ये चीज। अब बच्चों सबसे इन तीनों में सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट क्या, कि अगर किसी एटम के पास दोस्तों, अगर किसी एटम के पास पाई बॉन्ड और लोन पेयर दोनों हैं, दोस्तों अगर किसी एटम के पास पाई बॉन्ड और लोन पेयर दोनों हैं, या फिर पाई बॉन्ड और चार्ज है, या फिर बच्चों पाई बॉन्ड के साथ नेगेटिव चार्ज है, मतलब किसी एटम के पास पाई बॉन्ड के साथ कुछ भी चीज मौजूद है, if conjugate position atom contain pi bond as well as lone pair positive negative कुछ भी charge, then in resonance only pi bond will participate, other thing will remain same. जैसे पायरिडीन मॉलिक्यूल है बच्चों, पायरिडीन में पाई बॉन्ड डीलोकलाइज होगा, लोन पेयर अपनी जगह स्थिर रहेगा। इससे फायदा क्या होता है बच्चों, इससे हम ये कह सकते हैं कि नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर मौजूद है, नाइट्रोजन का लोन पेयर अपने पास है। अगर नाइट्रोजन का लोन पेयर अपने पास है तो नाइट्रोजन क्या होगा, ज्यादा बेसिक होगा।
ये पायरिडीन जो है एरोमेटिक अमीन से ज्यादा बेसिक है, क्योंकि एरोमेटिक अमीन में नाइट्रोजन का लोन पेयर डीलोकलाइज होता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाती है। बट यहाँ पर क्या है, रेजोनेंस नहीं हो रहा है तो नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन अपने पास है तो वो ज्यादा बेसिक होगा, ठीक है, ये चीज है। तो ये तीन कंडीशंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि अगर कंजुगेट पोजीशन पे एक से ज्यादा पाई बॉन्ड है, रेजोनेंस में एक पाई बॉन्ड भाग करेगा। अगर कंजुगेट पोजीशन पे एक से ज्यादा लोन पेयर है तो रेजोनेंस में सिर्फ एक लोन पेयर भाग करेगा। और अगर बच्चों किसी कंजुगेट पोजीशन पर पाई बॉन्ड के साथ साथ पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज कुछ भी है तो बच्चों रेजोनेंस में सिर्फ पाई बॉन्ड भाग करेगा, दूसरी चीज बच्चों रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगी, नहीं करेगी, नहीं करेगी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात। चलिए साहब, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल, ओके। चलिए साहब, ओके। अब देखिए इस पॉइंट का एप्लीकेशन देखिए कहां पे आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए मैं करा रहा हूं। ये चीज देखिए, देखिए दोस्तों, अगर हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, ये कार्बोकैटायन है, वी ऑल नो दैट ये कार्बोकैटायन सर रेजोनेंस स्टेबलाइज है, positive charge is delocalised, positive charge is delocalised, positive charge is delocalised, ठीक है सर, पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है। अगर बच्चों पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है तो ये कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, अच्छी बात है सर, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब दोस्तों यहां पर समझिएगा, अगर हमने बच्चों मान लीजिए यहां पर OH लगा दिया, अगर हमने यहां पर OH लगा दिया तो ये OH अब क्या करेगा बच्चों, अब ये OH क्या करेगा, देखिए ये OH जो होगा बच्चों, ये जो OH होगा ये इस कार्बोकैटायन के साथ स्टेबलाइज करेगा, ये OH इस कार्बोकैटायन के साथ रेजोनेंस करेगा। कैसे रेजोनेंस करेगा, हम यहाँ पे अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे, हम यहाँ पे दोस्तों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अगर बनाएंगे तो हम लोग ये पाएंगे कि सर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ये पॉजिटिव चार्ज सर डीलोकलाइज करते करते, ये पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज करते करते पहले यहां आएगा, फिर यहां से यहां आएगा, ठीक है, ये चीजें। और जैसे ये पॉजिटिव चार्ज यहां पर आएगा, जैसे ये पॉजिटिव चार्ज भाई डीलोकलाइज करके यहां से यहां आएगा, अब ये जो पॉजिटिव चार्ज है ऑक्सीजन के लोन पेयर के साथ रेजोनेंस कर सकता है, क्योंकि कभी भी कार्बोकैटायन के बगल में अगर लोन पेयर होगा तो रेजोनेंस होगा और बहुत अव्वल दर्जे का रेजोनेंस होगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए यहां पर क्या है, ये जो कार्बोकैटायन है इस कार्बोकैटायन के ऊपर OH का रेजोनेंस लग रहा है, इस कार्बोकैटायन के ऊपर क्या है बच्चों, OH का रेजोनेंस लग रहा है। अब लेकिन मजेदार चीज समझिएगा, ठीक है, here carbocation, here carbocation is stabilized by plus M effect of OH, is stabilized by plus M effect of OH। यहां पे देखिए OH का प्लस एम इफेक्ट लगेगा, plus M effect of OH, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन बच्चों बहुत मजेदार चीज समझना, बहुत मजेदार चीज समझना, अगर हमारे पास ये मॉलिक्यूल है।
कौन सा मॉलिक्यूल? अगर हमारे पास ये मॉलिक्यूल है तो बच्चों अब इस मॉलिक्यूल में ध्यान रखना सर, इस मॉलिक्यूल में जो पॉजिटिव चार्ज है वो रेजोनेंस में भाग नहीं ले रहा है। बच्चों इस मॉलिक्यूल में जो पॉजिटिव चार्ज है वो बच्चों रेजोनेंस में भाग नहीं ले रहा है। यहां पर रेजोनेंस कौन करेगा सर? यहां पर रेजोनेंस करेगा pi bond, positive charge delocalise नहीं होगा। अगर बच्चों पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज नहीं होगा तो ये पॉजिटिव चार्ज क्या है? This carbocation is unstable, this carbocation is unstable. बच्चों ये जो कार्बोकेटायन है अनस्टेबल है, क्यों? क्योंकि इसका चार्ज डीलोकलाइज नहीं हो रहा है। ठीक है, हम हमेशा कहते हैं दर्द और चार्ज स्प्रेड करने से, बांटने से कम होता है। ठीक है, दर्द और चार्ज बांटने से कम होता है। तो यहां पे चार्ज बांट ही नहीं पा रहे हैं, हम चार्ज को डीलोकलाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो ये अनस्टेबल है। दूसरी एक चीज, चूंकि यहां पे कार्बोकेटायन पे रेजोनेंस नहीं हो रहा है, कार्बोकेटायन रेजोनेंस नहीं कर रहा है, तो अगर रेजोनेंस नहीं करेगा तो इस कार्बोकेटायन के ऊपर OH का सिर्फ, ये सवाल आ सकता है, इस कार्बोकेटायन के ऊपर OH का सिर्फ क्या लगेगा, प्लस एम या minus I, only minus I effect, only minus I effect, only minus I effect of OH is applicable, is applicable over carbocation, is applicable over carbocation. ठीक है भाई, ये चीज है। तो हमने क्या बोला, अगर किसी एटम के पास पाई बॉन्ड और पॉजिटिव चार्ज दोनों, तो रेजोनेंस में कौन भाग लेगा, पाई बॉन्ड। और अगर पाई बॉन्ड रेजोनेंस में भाग लेगा तो कार्बोकेटायन के ऊपर रेजोनेंस लगेगा नहीं, और रेजोनेंस नहीं लगेगा तो रेजोनेंस का ही भाई मेसोमेरिक इफेक्ट भी नहीं लगेगा। तो यहां पर बच्चों कार्बोकेटायन के ऊपर सिर्फ OH का क्या लगेगा, माइनस आई इफेक्ट लगेगा, और माइनस आई इफेक्ट से इसकी स्टेबिलिटी कम होगी, ये हम जानते हैं, A negative C positive. Carbocation को प्लस पसंद है, माइनस आई नहीं पसंद है। ठीक है, तो ये बेटा कुछ चीजें होती हैं जो हम लोग को ध्यान रखनी है, हमारे लिए जरूरी होती हैं। इन कंसेप्ट्स को हमने अपने माइंड में मैप बना करके स्टोर करना है, इन कंसेप्ट्स को हमने अपने माइंड में मैप बना करके स्टोर करना है। चलिए साहब, बहुत अच्छी बात। आते हैं सर मेसोमेरिक इफेक्ट, आते हैं दोस्तों कहां पर, मेसोमेरिक इफेक्ट पर। ठीक है साहब, आइए चलिए जल्दी से आते हैं। हाँ ओके, तो guys what is mesomeric effect, guys what is mesomeric effect? भैया जी मेसोमेरिक इफेक्ट क्या होता है दोस्तों? Mesomeric effect is the ability of atom और group, mesomeric effect is the ability of atom और group to donate और एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन बाय रेजोनेंस। ठीक है, फिर से मैं बताता हूं क्या है भाई। Mesomeric effect, mesomeric effect is the ability, is the ability of atom और group, is the ability of atom और group to attract और रिपेल इलेक्ट्रॉन, अट्रैक्ट और repel electron by resonance. Mesomeric effect is the ability of atom और ग्रुप टू अट्रैक्ट और रिपेल इलेक्ट्रॉन बाय रेजोनेंस। कोई भी एटम और ग्रुप जब रेजोनेंस के द्वारा इलेक्ट्रॉन लेता या देता है तो उसे हम कहते हैं उसका मेसोमेरिक इफेक्ट। जैसे कि दोस्तों अगर हम लोग यहां पर <coughs> बातचीत करें तो रेजोनेंस के कारण OH इलेक्ट्रॉन दे रहा है और इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो देने के कारण अपने ऊपर प्लस चार्ज कैरी कर रहा है। तो हम क्या कहेंगे यहां पर सर, हम लोग यहां पर यह कहेंगे कि सर OH का प्लस एम इफेक्ट लग रहा है क्योंकि OH इलेक्ट्रॉन दे रहा है और अगर कोई इलेक्ट्रॉन देगा तो अपने ऊपर प्लस और दूसरों पर माइनस चार्ज लगाएगा, ठीक है। तो कार्बन के ऊपर पाई बॉन्ड के ऊपर नेगेटिव आ गया, खुद के ऊपर प्लस, तो OH का क्या है, plus M effect. OH is showing plus M effect, OH is showing plus M effect. यहां पर बच्चों OH का क्या है, प्लस एम इफेक्ट है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, नाइस, ग्रेट, वंडरफुल, ठीक है, ये चीज होगी। अगले इफेक्ट पे आते हैं दोस्तों, अगला इफेक्ट क्या है हमारा, अगले इफेक्ट पे आते हैं। अगर कोई एटम और ग्रुप रेजोनेंस के द्वारा इलेक्ट्रॉन लेता है, अगर कोई ग्रुप रेजोनेंस के द्वारा इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है, तो उसका हम क्या कहेंगे sir, minus M effect. Minus M वाला रेजोनेंस के द्वारा अपने ऊपर नेगेटिव चार्ज और दूसरों पे पॉजिटिव चार्ज शो कर रहा है, तो NO2 is attracting electron, NO2 is attracting electron by resonance, तो इसका क्या है सर, माइनस एम इफेक्ट। तो ऐसे बंदे जो रेजोनेंस के द्वारा इलेक्ट्रॉन खींचते हैं, जो रेजोनेंस करके इलेक्ट्रॉन खींचते हैं उनका माइनस एम, और जो रेजोनेंस करके इलेक्ट्रॉन देते हैं सर उनका प्लस एम इफेक्ट होता है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। हमको क्या ध्यान रखना है सर, हमको ध्यान रखना है किसका प्लस एम होता है किसका माइनस एम होता है, ठीक है, ये चीज याद रखिए। देखिए mesomeric effect is only applicable when resonance is there. Mesomeric effect, mesomeric effect is only applicable, is only applicable, mesomeric effect is only applicable when resonance is present, when resonance is present. Mesomeric effect is only applicable when resonance is present. बच्चों अगर मॉलिक्यूल में रेजोनेंस है तभी मेसोमेरिक इफेक्ट होगा, बिना रेजोनेंस के मेसोमेरिक इफेक्ट नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा। Resonance is the necessary condition for mesomeric effect. बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं, resonance is the necessary condition for mesomeric effect, बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं। इसी कारण से बच्चों मैं बता रहा हूं कि NH3 plus.
C F three, ये वो ग्रुप्स हैं बच्चों, ये वो ग्रुप्स हैं जिनका माइनस एम या प्लस एम इफेक्ट नहीं होता। They don't have mesomeric effect, they don't have mesomeric effect, they don't have mesomeric effect. दोस्तों इनका मेसोमेरिक इफेक्ट नहीं होता है, they don't have mesomeric effect. क्यों, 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 क्यों? क्योंकि इनमें जो एटम है सर वो sp3 है, चार सिग्मा बॉन्ड। सर जी sp3 है, चार सिग्मा बॉन्ड, तो ये sp3 एटम है और sp3 एटम बच्चों रेजोनेंस नहीं करता है, नहीं करता, नहीं करता, हम सब जानते हैं। तो ये जो ग्रुप्स होते हैं बच्चों ये मेसोमेरिक इफेक्ट नहीं शो करते, they only have minus I effect, they have strong minus I effect, they have strong minus I effect, these groups have strong minus I effect. सीधे सीधे बच्चों एग्जाम में बन सकता है, सीधे सीधे बच्चों एग्जाम में आने वाला सवाल, ठीक है, इस चीज को बच्चों याद रखना। चलिए सर बात करते हैं सर किसका कौन सा मेसोमेरिक इफेक्ट होता है, जरा उस पर भी आ जाते हैं। टाइप्स ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट उस पर भी जरा सा आ जाते हैं। टाइप्स ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट बच्चों जरा उस पर भी आ जाते हैं हम लोग। टाइप्स ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट, ठीक है, जरा बात करते हैं बच्चों टाइप्स ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट के बारे में। कौन कौन से ग्रुप का कौन कौन सा मेसोमेरिक इफेक्ट होता है उसके बारे में भी दोस्तों जरा बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। ये चीज है टाइप्स ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट। देखिए बच्चों प्लस एम इफेक्ट किस किस का होता है सर, देखिए प्लस एम इफेक्ट किस किस का होता है और माइनस एम इफेक्ट किस किस का होता है। देखो सबसे पहले तो पहचानना सीखो। अगर किसी एटम के पास लोन पेयर है दोस्तों, अगर किसी एटम के पास लोन पेयर है और वो रेजोनेंस कर रहा है तो उसका क्या होगा, plus M effect. Lone pair and it is involved in resonance, and it is involved in resonance. Lone pair है और वो रेजोनेंस में है तो क्या होगा भैया, प्लस एम इफेक्ट होगा, ठीक है, ये चीज याद रखना। And polar pi bond, what is polar pi bond sir? Pi bond between two different electronegative atom, carbon oxygen double bond, nitrogen oxygen double bond, ये सब बच्चों, ठीक है, sulphur oxygen double bond. So polar pi bond and involve in resonance, and involve in resonance, इनका बच्चों क्या होगा, माइनस एम इफेक्ट होगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। सो पोलर पाई बॉन्ड और रेजोनेंस कर रहा है तो plus M effect, sorry minus M effect, और लोन पेयर और रेजोनेंस कर रहा है तो plus M effect, lone pair plus M, polar pi bond minus M, ठीक है, ये चीज याद रखना। देखिए कुछ एग्जांपल जैसे कि आपको हम बता देते हैं, ठीक है, कुछ एग्जांपल जैसे कि आपके लिए शो कर देते हैं। जैसे कि सर NH2, नाइट्रोजन न्यूट्रल है तो उसके पास लोन पेयर होता ही है, ठीक है, NH2, NR2, ठीक है, ऑक्सीजन, ईथर वाला ऑक्सीजन, हैलोजन, इन सब के पास लोन पेयर है, they have plus M effect, ठीक है। ये चीज माइनस एम इफेक्ट किस किस का होता है, जिसमें पोलर पाई बॉन्ड होता है, NO2 हो गया, CN हो गया, HSO3 हो गया, देखिए पोलर पाई बॉन्ड है, कार्बोनिल ग्रुप हो गया, ये सब पोलर पाई बॉन्ड वाले हैं। तो ये जब बेंजीन रिंग के साथ या पाई बॉन्ड के साथ लगते हैं, they have minus M effect, ठीक है। चलिए इसके पूरे के पूरे चार्ट को जरा समझ लीजिएगा, दैट इज इंपॉर्टेंट। किसका स्ट्रांग है, किसका माइनस, किसका वीक है, इसको बेटा समझना जरूरी है। तो प्लस एम स्ट्रांग किसका होगा, स्ट्रांग प्लस एम किसका होगा? देखो हमारे पास अगर मान लीजिए C minus, N H minus, O minus, N H two, O H, O R, इस सीक्वेंस को इसी ऑर्डर में याद रखना। एन एच टू का प्लस एम ओ एच से ज्यादा होता है, ओ एच का प्लस एम ओ आर से अधिक होता है, इसको इसी सीक्वेंस में याद रखना, ठीक है। फिर मीडियम, फिर बच्चों मीडियम प्लस एम किसका होगा, N H C O R O C O R, N H C O R O C O R, इनका भी होगा। और वीक प्लस एम किसका होगा, सिर्फ और सिर्फ हैलोजन, सिर्फ और सिर्फ बच्चों हैलोजन का रेजोनेंस वीक होता है, हैलोजन हैज वीक रेजोनेंस। क्यों बच्चों हैलोजन का वीक रेजोनेंस होता है? क्योंकि वो रेजोनेंस अच्छे से कर नहीं पाते। अगर हम फ्लोरीन में जाते हैं दोस्तों, अगर हम फ्लोरीन में जाते हैं तो फ्लोरीन में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं अच्छे बनते हैं। क्यों सर? हम फ्लोरीन में अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने जाते हैं तो अनर्थ हो जाता है सर। फ्लोरीन जैसा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पॉजिटिव चार्ज शोभा नहीं देता, वहां पे पॉजिटिव चार्ज अच्छा नहीं है। और अगर हम आयोडीन के साथ रेजोनेंस करते हैं तो सर रेजोनेंस दो कौड़ी का होता है। सर दो कौड़ी का रेजोनेंस ये क्या होता है भाई? देखो यहां पर जो रेजोनेंस है बहुत वाहियात क्वालिटी का होगा, क्योंकि कार्बन और आयोडीन का बॉन्ड बहुत लंबा होता है, कार्बन आयोडीन का बॉन्ड बहुत लंबा होता है। इसको असलियत में अगर हमको डिपिक्ट करना है, शो करना है, तो ऐसे शो करिए। अब दोस्तों कार्बन का पाई बॉन्ड और आयोडीन का लोन पेयर, इनके बीच में दूरी अधिक होने के कारण रेजोनेंस बहुत अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा, बहुत वाहियात क्वालिटी का रेजोनेंस होगा, ठीक है। तो यहां पर रेजोनेंस अच्छा नहीं होता है क्योंकि ऑर्बिटल्स ओवरलैप अच्छे से नहीं कर पाते बिकॉज ऑफ डिस्टेंस। तो हर केस में अपने अपने पंगे हैं। हैलोजन का रेजोनेंस वीक होता है, halogen has weak plus M effect, halogen has weak plus M effect, their minus I, their minus I is stronger than plus M effect, ठीक है। हैलोजन में जो माइनस आई होता है वो प्लस एम से उनका अधिक ताकतवर होता है, ठीक है, ये चीजें। तो किस किस का प्लस एम स्ट्रांग है आपको बता दिया। अब माइनस एम की भी बात करते हैं, किस किस का माइनस एम तगड़ा होगा। तो बच्चों देखिए माइनस एम की अगर हम बातचीत करते हैं तो पोलर पाई बॉन्ड चाहिए, और यहां पर बच्चों शुरुआत स्ट्रांग में वही होंगे हमारे NO2, HSO3, and cyanide, इनका स्ट्रांग होता है। इसी सीक्वेंस में होगा ये, उसी डिक्रीजिंग ऑर्डर है। फिर मीडियम किसका होगा? एल्डिहाइड कीटोन का होगा, एल्डिहाइड कीटोन का मीडियम होगा, ठीक है। और वीक किसका होगा? Carboxylic acid derivative, carboxylic acid derivative का वीक होगा। लेकिन ऐसा नहीं कि इनका जो मेसोमेरिक इफेक्ट है इंडक्टिव से वीक है, नहीं, मेसोमेरिक इफेक्ट है, हाँ बहुत अच्छा नहीं है लेकिन हाँ है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि इंडक्टिव से वीक है, नहीं, इंडक्टिव से वीक तो सिर्फ हैलोजन में ही होता है, बाकी हर जगह चीजें होती हैं। चलिए साहब, बहुत अच्छी बात है। तो मेसोमेरिक इफेक्ट की पहचान और हमने समझ लिया चीजों को, बहुत अच्छी बात है, उम्दा बात है, great, nice, wonderful. Okay, application of mesomeric effect की आवश्यकता है क्या? चलिए सर, जरूर आवश्यकता है। ठीक है, मेसोमेरिक इफेक्ट का एप्लीकेशन वही होगा जो इंडक्टिव इफेक्ट का एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट, देखिए मेसोमेरिक इफेक्ट में दो बातें हमको याद रखनी है। क्या? सबसे पहली बात, strength of mesomeric effect, strength of mesomeric effect, strength of mesomeric effect is independent, is independent on distance. Strength of mesomeric effect is independent on distance. Sir दूरी पे डिपेंड नहीं करती है। सर जी मेसोमेरिक इफेक्ट की जो स्ट्रेंथ होती है दूरी पे नहीं डिपेंड करती, जितना मेसोमेरिक इफेक्ट पास में लगता है उतना ही मेसोमेरिक इफेक्ट दूर पे लगता है। ये चीज पहली चीज होगी। और बच्चों दूसरी चीज, दोस्तों दूसरी चीज मेसोमेरिक इफेक्ट की अगर हम बातचीत करें सर, दूसरी चीज mesomeric effect, strength of mesomeric effect is independent on distance. और बच्चों दूसरी चीज, mesomeric effect is only applicable, is only applicable over ortho and para position, over ortho and para position of benzene ring, over ortho and para position of benzene ring, ortho and para position of benzene ring. ठीक है, mesomeric effect is only applicable over ortho and para position of benzene ring. सिर्फ बच्चों ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ही मेसोमेरिक इफेक्ट का असर हम लोग देख पाते हैं। ठीक है, ये चीज है। अब देखिए एप्लीकेशन पे अगर हम आए तो सर देखिए क्या क्या मेसोमेरिक इफेक्ट का एप्लीकेशन है। सबसे पहले कार्बोकैटायन कार्बेनाइन पे, कार्बोकैटायन कार्बेनाइन पे।
वही चीज लगेगी, A negative C positive, A negative C positive मतलब क्या है सर, एनायन की स्टेबिलिटी, एनायन की स्टेबिलिटी, एनायन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी माइनस आई इफेक्ट से और घटेगी प्लस आई इफेक्ट से। जो काम इंडक्टिव करता है वही काम मेसोमेरिक भी करेगा, ठीक है, जो काम इंडक्टिव करता है वही काम मेसोमेरिक भी करेगा। एनायन की स्टेबिलिटी माइनस एम से बढ़ेगी और प्लस एम से घटेगी, ठीक है। अब यहाँ पर याद रखना स्ट्रेंथ मेसोमेरिक इफेक्ट की अधिक होती है, तो जितना माइनस एम बढ़ाएगा उतना ही बच्चों प्लस एम घटाएगा, ठीक है। माइनस आई अच्छा होता है एनायन के लिए क्योंकि वो नेगेटिव चार्ज कम करता है, माइनस एम और भी अच्छा होता है, माइनस एम के लगने से कार्बोनिल की स्टेबिलिटी और भी ज्यादा बढ़ जाती है, लेकिन प्लस एम उसकी स्टेबिलिटी को कम करता है, ठीक है। इसी तरह से कैटायन की स्टेबिलिटी, कैटायन की स्टेबिलिटी प्लस एम से बढ़ेगी और माइनस एम से घटेगी, ये बात जो भी होगा अधिक होगा, ठीक है, ये चीज पहली चीज। और उसके बाद एसिड बेस में याद रखेंगे, acidic strength, acidic and basic strength पे बात करेंगे, एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ की बात करेंगे, A negative B positive. Acidic strength बच्चों, acidic strength increase by minus I effect, acid की स्ट्रेंथ माइनस आई से बढ़ती है, and basic strength increase by plus I effect, ठीक है। A negative B positive, A negative B positive, A negative B positive, ठीक है। ये चीज एसिड को माइनस आई पसंद है, बेस को प्लस आई पसंद है। अगर एसिड को माइनस आई पसंद है तो माइनस एम तो और भी ज्यादा अच्छा ताकतवर लगेगा, माइनस एम तो और भी अच्छा लगेगा। बेस को प्लस आई पसंद है तो प्लस एम तो और भी ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है, और भी ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। अभी बस इतना हम लोग याद रखेंगे, बाकी ये हम लोगों का सेपरेट टॉपिक है, इसकी पूरी डिटेल्ड एनालिसिस अभी हम लोग आज ही के लेक्चर में अभी कवर अप करेंगे, ठीक है। अभी बस ये rule, A negative B positive, A negative C positive, ठीक है, बस इतना याद रखना है। उम्दा उम्दा उम्दा, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं, चूंकि समय का बहुत बड़ा खेल है इस सेशन में, तो समय का हमको बहुत ध्यान देना है। चलिए सर हाइपर कंजुगेशन पे आते हैं। हाइपर कंजुगेशन क्या होता है याद रखिए बच्चों, एल्काइल ग्रुप बच्चों, alkyl group has tendency, alkyl group has tendency to donate electron by plus I effect and by hyperconjugation, and by hyperconjugation, and by hyperconjugation.
ठीक है, अल्काइल ग्रुप बच्चों, एल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन देता है बच्चों, एल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन देता है किससे? प्लस आई से देता है और प्लस एच से देता है। बेकर नाथन इफेक्ट है, प्लस आई और प्लस एच दोनों से बच्चों इलेक्ट्रॉन देता है। कहां से ये होती है चीजें दोस्तों? बेकर नाथन साहब ने ये पाया था कि अगर हम इस कार्बोकैटायन को लेते हैं, इसमें क्या लगा हुआ है? टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप लगा हुआ है, और अगर हम इस कार्बोकैटायन को लेते हैं तो बेकर नाथन साहब ने पाया कि this carbocation is more stable. क्यों मोर स्टेबल? क्योंकि इसमें भले ही प्लस आई कम है बट हाइपर कंजुगेशन अधिक है। अधिक हाइपर कंजुगेशन के कारण ये कार्बोकैटायन स्टेबल है। अब सवाल आता है हाइपर कंजुगेशन होता क्या है? सो बच्चों hyper conjugation is interaction between, hyper conjugation is interaction between, hyper conjugation is interaction between, दोस्तों hyper conjugation is interaction between p orbital and alpha carbon hydrogen sigma bond pair orbital. बच्चों पी ऑर्बिटल जब पड़ोस वाले कार्बन के साथ, दोस्तों ध्यान सुनना, जब पी ऑर्बिटल, दोस्तों जब पी ऑर्बिटल पड़ोस वाले, ये पी ऑर्बिटल है, जब पी ऑर्बिटल बच्चों पड़ोस वाले कार्बन हाइड्रोजन के साथ, जब पी ऑर्बिटल बच्चों पड़ोस वाले कार्बन हाइड्रोजन के साथ, जब पी ऑर्बिटल बच्चों पड़ोस वाले कार्बन हाइड्रोजन के सिग्मा ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करती है, तो इसी ओवरलैपिंग को क्या कहते हैं सर? हाइपर कंजुगेशन। ठीक है, अब इस हाइपर कंजुगेशन का इफेक्ट समझना बच्चों। ये कार्बन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन जो ये दोनों कार्बन और हाइड्रोजन शेयर कर रहे हैं, इस ओवरलैपिंग के बाद कुछ हद तक, कुछ हद तक मतलब दो तीन परसेंट, ठीक है बच्चों, ये कार्बन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन जो ये दोनों आपस में बच्चों ओवरलैप कर रहे हैं, कुछ हद तक इन इलेक्ट्रॉन का मजा इस पी ऑर्बिटल, इस कार्बोकैटायन तक भी पहुंच जाता है। इससे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन का कुछ हिस्सा, कितना हिस्सा, दो तीन परसेंट आप मान सकते हैं, तो इन इलेक्ट्रॉन का two to three percent of portion ये कार्बोकैटायन को मिल जाता है। इससे कार्बोकैटायन को इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, उसकी स्टेबिलिटी बढ़ती है, ये चीजें, ठीक है, ये चीजें। अच्छा, ये शेयरिंग होने से, ये पी ऑर्बिटल के साथ शेयरिंग होने से ये बॉन्ड वीक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन को कोई और अगर इस्तेमाल करेगा तो सीधी सी बातें खराब हो जाएगा। मान लीजिए भाई पति पत्नी के बीच में, पति पत्नी के बीच में कोई तीसरा बंदा भी आ जाए, फालतू में पप्पियां झप्पियां लेने लगे, तो बुरा लगेगा, चीजें हर एक को बुरा लगेगा, उनका रिश्ता कमजोर हो जाएगा। तो ऐसे ही बच्चों ये पति पत्नी है, इनका इलेक्ट्रॉन इनका है, मेरा पति सिर्फ मेरा है, तो इनके इलेक्ट्रॉन पे इन्हीं दोनों का असर है, लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉन कोई और शेयर करेगा तो इनका बॉन्ड वीक हो जाएगा। ठीक है, तो हाइपर कंजुगेशन से सी एच बॉन्ड वीक हो जाएगा, हाँ, और ये इलेक्ट्रॉन इधर चला जाएगा, तो ये कार्बन कार्बन बॉन्ड थोड़ा सा मजबूत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पाई बॉन्ड टाइप का इंटरेक्शन आ रहा है। ठीक है, ये बॉन्ड वीक हो जाएगा और ये बॉन्ड स्ट्रांग हो जाएगा। ये बात याद रखना, C H bond weak and C C bond strong, और कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, ये चीज है। Strength of hyper conjugation, strength of hyper conjugation, Strength of hyper conjugation is proportional to number of alpha hydrogen, is proportional to number of alpha hydrogen. बच्चों हाइपर कंजुगेशन जो होता है उसकी जो मैग्नीट्यूड होता है वो अल्फा हाइड्रोजन पे डिपेंड करता है। अल्फा हाइड्रोजन मतलब पड़ोस वाले कार्बन के पास कितने हाइड्रोजन है उस पर डिपेंड करता है। कैसे इसको लगाना आइए आपको समझाते हैं, डिटेल में समझाते हैं, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है। चलिए समझिए जरा। देखिए सबसे पहले तो आपको ये सीखना है कि हाइपर कंजुगेशन लगता कहाँ है। हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट, देखिए हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट दोस्तों सबसे पहले समझिए हमारा ये जो हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट होता है ये कहाँ कहाँ एप्लीकेबल होता है। सर सबसे पहले हमको ये समझना है सर ये जो हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट है ये सर देखिए कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है। Guys hyper conjugation effect is applicable, is applicable over, दोस्तों hyper conjugation effect is applicable over वो सारे बंदे जिनके पास क्या होती है पी ऑर्बिटल। हम हाइपर कंजुगेशन में अगर ध्यान दें तो पी ऑर्बिटल का ही इन्वॉल्वमेंट है, और पी ऑर्बिटल कहां होती है भाई? पी ऑर्बिटल तो सर रेजोनेंस में भाग ले लेती। तो इसीलिए बच्चों कई बार हम बच्चों को समझाने के लिए हम ये तक कह देते हैं कि हाइपर कंजुगेशन एक सस्ती क्वालिटी का रेजोनेंस है। <laughs> हाँ, हाइपर कंजुगेशन को हम कई बार बच्चों को समझाने के लिए ये भी कहते हैं कि सर हाइपर कंजुगेशन एक सस्ती क्वालिटी का रेजोनेंस है, क्योंकि हाइपर कंजुगेशन का मैग्नीट्यूड रेजोनेंस से कम होता है, मेसोमेरिक इफेक्ट से कम होता है, लेकिन काम कुछ रेजोनेंस जैसा ही करता है, ठीक है। तो पी ऑर्बिटल इसके लिए आवश्यक है, जहां जहां रेजोनेंस होता है वहां पी ऑर्बिटल होती है, हाइपर कंजुगेशन की भी पी ऑर्बिटल है। तो hyper conjugation is applicable over वो सारे बंदे जिनके पास पी ऑर्बिटल होती है। अब कहां कहां पी ऑर्बिटल है सर? कार्बोकेटायन, कार्बोकेटायन इसके पास एम्प्टी पी ऑर्बिटल होती है, फ्री रेडिकल इसके पास हाफ फिल्ड पी ऑर्बिटल होती है, एल्कीन इसके पास पाई बॉन्ड वाली पी ऑर्बिटल है, एल्काइन इसके पास पाई बॉन्ड वाली पी ऑर्बिटल है, और बेंजीन, इन सब के पास बच्चों पी ऑर्बिटल्स है। तो इन सब में बच्चों हाइपर कंजुगेशन लगता है। कार्बोकेटायन फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी में हाइपर कंजुगेशन का असर होता है, एल्कीन एल्काइन बेंजीन में भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाइपर कंजुगेशन के द्वारा बढ़ती है। अब देखिए कैसे काउंट करते हैं हाइपर कंजुगेशन का मैग्नीट्यूड, जरा समझिएगा भाई। जैसे कि अगर मान लीजिए हमारे पास ये कार्बोकेटायन है, तो इस कार्बोकेटायन के ऊपर कितने हाइड्रोजन अपना हाइपर कंजुगेशन लगाएंगे समझते हैं। देखिए दोस्तों हाइपर कंजुगेशन कहां लगता है सर? हाइपर कंजुगेशन लगता है अल्फा हाइड्रोजन के द्वारा। तो इस कार्बोकेटायन के पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? आप पहले इस कार्बोकेटायन को लेकर इसको गोला करोगे और इस गोले से सटे हुए कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, जो जो कार्बन इस गोले से सटे हुए हैं उनके हाइड्रोजन तुम काउंट कर लो। यहां पे कितने हाइड्रोजन है, यहां पे इन कार्बन के हाइड्रोजन काउंट करो। यहां पे तीन हाइड्रोजन है और यहां पर कितने हाइड्रोजन होंगे, तो एक हाइड्रोजन। तो यहां पे बच्चों फोर अल्फा हाइड्रोजन है। तो इस कार्बोकेटायन के ऊपर बच्चों चार अल्फा हाइड्रोजन लग रहे हैं। समझते हैं सर और जरा।
इस कार्बोकेटाइन के पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? पहले कार्बोकेटाइन को गोला करेंगे, पहले बच्चों कार्बोकेटाइन को गोला करेंगे। अब इस गोले से सटे हुए कार्बन, इस गोले से सटे हुए कार्बन कौन कौन? ये कार्बन सी एच थ्री, ये कार्बन सी एच टू और ये कार्बन सी एच। इस गोले से सटे हुए कार्बन के हाइड्रोजन को काउंट करेंगे एंड दे आर कितने? They are six alpha hydrogen. तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है, ये चीजें, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी पी ऑर्बिटल है उस पी ऑर्बिटल को गोला करिए और इस गोले से सटे हुए कार्बन जो है उनके हाइड्रोजन काउंट कर लो, तो that is, that's how you will get your alpha hydrogen, ठीक है, जो इसको स्टेबिलिटी प्रदान करेंगे। चलिए सर समझते हैं हम लोग आगे। फ्री रेडिकल, बच्चों फ्री रेडिकल के पास भी, दोस्तों फ्री रेडिकल के पास भी हम लोगों के पास हाइपर कंजुगेशन लगता है। फ्री रेडिकल के पास भी भाई हाइपर कंजुगेशन लगता है, क्योंकि उसके पास भी एक unpaired, uh, half filled P orbital होती है। कैसे करेंगे यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन? वही काम, जहाँ कहीं भी पी ऑर्बिटल है, जैसे रेडिकल के पास पी ऑर्बिटल होती है, इनको आपने रटना पड़ेगा, इनको रटना पड़ेगा। इस पे हमने गोला किया, अब इस गोले से अटैच कार्बन के हाइड्रोजन गिन लो, गोले से अटैच कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, और इनके जब हम हाइड्रोजन गिनेंगे तीन, दो और एक, तो कितने अल्फा हाइड्रोजन है? छह अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, ये चीज है। यहाँ पे कितने अल्फा हाइड्रोजन है? ये रहा गोला किया रेडिकल को, और इस गोले से कितने कार्बन अटैच है? सर जी इस गोले से ये कार्बन अटैच है, इसका एक हाइड्रोजन, एक अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। तो जिसके पास भी पी ऑर्बिटल उसको गोला करिए। अब उस गोले से सटे हुए कार्बन, जो भी कार्बन इस गोले से सटे हुए उनके हाइड्रोजन काउंट कर लो, दैट्स इट, ठीक है, ये चीजें। इसी तरह से एल्कीन और बेंजीन पे भी करेंगे। अगर मान लीजिए हमारे पास एक एल्कीन है, अगर मान लीजिए हमारे पास एक एल्कीन है, ये इस एल्कीन के पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? देखो बेटा एल्कीन में दोनों कार्बन के पास पी ऑर्बिटल है, तो इसकी पी ऑर्बिटल भी हाइपर कंजुगेट करेगी, इसकी पी ऑर्बिटल भी हाइपर कंजुगेट करेगी, दोनों ही कार्बन की पी ऑर्बिटल हाइपर कंजुगेट करेंगे। तो इसीलिए आप इस बार सर्कल दोनों को करोगे। ये सर्कल रूल इतना परफेक्ट रूल है कि बच्चा गलती से भी गलती नहीं करता है। बहुत ही इसके अच्छे हमने रिजल्ट देखे हुए हैं। तो हमने गोला किया, किसको? डबल बॉन्ड को गोला किया। अब इस गोले से अटैच कार्बन के हाइड्रोजन हम लोग काउंट कर लेंगे। इस गोले से अटैच कार्बन के हाइड्रोजन को चलिए सर काउंट करते हैं। तो इस गोले से अटैच ये कार्बन है, ये कार्बन है, इनके हाइड्रोजन काउंट करेंगे C H three C C H, चार अल्फा हाइड्रोजन। तो इस एल्कीन के ऊपर चार अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है साहब, ये चीज। इसी तरह से बेंजीन अजीन में भी यही काम करेंगे हम लोग। अगर हमारे पास बेंजीन है।
तो इस बेंजीन के पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? देखिए भाई, जहाँ कहीं भी पी ऑर्बिटल है उसको गोला कर दीजिए। P orbital carbocation, radical, alkene, alkyne, इन सब के पास पी ऑर्बिटल होती है। बेंजीन के पास भी पी ऑर्बिटल होती है, लेकिन बेंजीन में छह कार्बन के पास पी ऑर्बिटल है। All of these six carbon they have half filled p orbital which is involved in pi bond. इन सब के पास पी ऑर्बिटल है, तो सबको हमने गोला कर दिया, सबको गोले के अंदर डाल दिया, ठीक है। बेंजीन पे हाइपर कंजुगेशन देखना, बेंजीन पे गोला किया। पाई बॉन्ड पे देखना, पाई बॉन्ड को गोला किया। कार्बोकेटाइन पे देखना, कार्बोकेटाइन को सर्कल किया। रेडिकल को देखना, रेडिकल को सर्कल किया, सर्कल किया, सर्कल के बाहर वाले कार्बन के हाइड्रोजन काउंट कर लिए। तो इस सर्कल से अटैच कितने कार्बन हैं? ये कार्बन अटैच है, ये अटैच है, ये अटैच है, ये अटैच है। इस सर्कल से अटैच बाहर वाले कार्बन के हाइड्रोजन गिन लेंगे, C H three, C H, C H two and C H three. कितने अल्फा हाइड्रोजन है? तीन, एक, चार, चार, दो, छह, छह, तीन, नौ, नाइन अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पे बच्चों नाइन अल्फा हाइड्रोजन है, इस तरीके से यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन लगेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास सीन होता है, ये सारे अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर काम कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। चलिए हाइपर कंजुगेशन के बारे में दो चीजें। Strength of hyper conjugation, strength of hyper conjugation is stronger than, is stronger than inductive effect. Strength of hyperconjugation is stronger than inductive effect but weaker than mesomeric effect, but weaker than mesomeric effect. ठीक है, तो बच्चों जो हाइपर कंजुगेशन की स्ट्रेंथ होती है वो इंडक्टिव इफेक्ट से तो अधिक होती है, बट मेसोमेरिक इफेक्ट और रेजोनेंस से कम होता है। Hyper conjugation is stronger than inductive effect but weaker than mesomeric effect. इस बात को बेटा जी हमको ध्यान रखना है, ठीक है। ये चीजें। Intensity of hyper, intensity of hyper conjugation, intensity of hyper conjugation is independent on distance, is independent on distance. Sir hyper conjugation का असर दूरी पे नहीं लगता है। And over benzene ring, and over benzene ring its effect, and over benzene ring its effect is only observed, is only observed over ortho and para position, is only observed over ortho and para position.
is only observed over ortho and para position, ठीक है। हाइपर कंजुगेशन का जो असर है बच्चों सिर्फ और सिर्फ ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर ही देखा जाता है, मेटा पोजीशन पर हाइपर कंजुगेशन नहीं मिलता है, जैसे कि मेसोमेरिक इफेक्ट। मेसोमेरिक इफेक्ट का भी असर कहाँ आता है? सिर्फ ऑर्थो पैरा पे आता है। हाइपर कंजुगेशन का भी असर सिर्फ ऑर्थो पैरा पे आता है। इसीलिए मैंने कहा था कि हम हाइपर कंजुगेशन को सस्ती क्वालिटी का, क्योंकि वीक है ना रेजोनेंस, सस्ती क्वालिटी का रेजोनेंस कहते हैं। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, ठीक है, ये चीज है। अब देखो बेटा, हाइपर कंजुगेशन में एक छोटी सी चीज और याद रखना, बच्चे लोग बड़ी गलती करते हैं, बहुत ज्यादा बच्चों इस पे गलती करते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा, वो गलती आपसे अब नहीं होनी चाहिए। एक बार आपको जो चीजें बता दे रहे हैं सर, अब वो गलतियाँ नहीं होनी चाहिए, ठीक है साहब, वो गलती नहीं होगी सर, नहीं होगी सर, प्रॉमिस है नहीं होगी, प्रॉमिस है नहीं होगी। चलिए ओके, क्या गलती है बच्चों? देखिए ये सवाल जब हम बच्चों से पूछते हैं, बच्चे काफी गड़बड़ी करते हैं। ये सवाल जब हम बच्चों से पूछते हैं, बच्चे काफी गड़बड़ी करते हैं। क्या सवाल है सर ये सवाल? ठीक है, ये चीज है। देखिए हमें अगर इन कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी अगर कंपेयर करनी है तो कैसे कंपेयर करेंगे? देखो सबसे पहले तो आप एक चीज को याद रखिए, सबसे पहले आप एक चीज को याद रखिए, क्या सबसे पहले बच्चों आप एक चीज को याद रखिए, क्या मैंने आपको जो पहली बात बताई थी वो फिर से मैं बता रहा हूं, क्या कि alkyl group has tendency to donate electron by plus I effect and hyper conjugation. सबसे पहली चीज ये, ठीक है। देखो इस बात को मैं लिखाना भी चाहूँगा, ये सवाल हमारे पास नोटेड है, डोंट वरी, बट कुछ बातें हैं जो इस सवाल के द्वारा आपको मैं रिकन्फर्म कराना चाहता हूँ, उनको पहले सुन लीजिए सो that आपका आंसर सही आए, ठीक है। क्या चीज देखो दोस्तों, सी एच थ्री का प्लस आई की स्ट्रेंथ ये होती है बच्चों, प्लस आई की स्ट्रेंथ ये होती है, लेकिन हाइपर कंजुगेशन की जो स्ट्रेंथ होती है, हाइपर कंजुगेशन की जो स्ट्रेंथ होती है वो ये होती है। सी एच थ्री का हाइपर कंजुगेशन सबसे अधिक होता है क्योंकि उसके पास अल्फा हाइड्रोजन अधिक है।
अल्फा हाइड्रोजन मतलब अगर यहाँ पर बच्चों हमने बेंजीन रिंग लगा दी तो बेंजीन रिंग के रिस्पेक्ट में ये अल्फा कार्बन है, इसके पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है। यहाँ पे हमने बेंजीन रिंग लगा दी तो बेंजीन रिंग ये अल्फा कार्बन है, दो अल्फा हाइड्रोजन है, दो अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ पर एक अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है, ये चीज। तो सबसे पहले समझिए बच्चों कि भले ही सी एच थ्री का प्लस आई कम होता है बट उसका प्लस एच अधिक होता है, उसका प्लस एच अधिक होता है। तो मिथाइल का प्लस एच इथाइल से अधिक होता है, आइसोप्रोपाइल से अधिक होता है, ठीक है, ये चीज। तो ओवरऑल इन ग्रुप में अगर ये हाइपर कंजुगेशन लग रहा है मॉलिक्यूल में तो मिथाइल, इथाइल और आइसोप्रोपाइल में मिथाइल ज्यादा इलेक्ट्रॉन देता है। अगर प्लस आई और प्लस एच का कंबाइन इफेक्ट लें, plus I and plus H का जो कंबाइन इफेक्ट होता है वो ये होता है कि methyl is more electron donating than ethyl and then isopropyl and then tertiary butyl, ठीक है, ये चीज है, ये बात याद रखना, टर्शरी ब्यूटाइल भी इसमें हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है, ये चीज पहले आप लोग याद रखिए। अच्छी बात है सर। तो इनमें जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर है सर इस तरीके से होती है। अगली चीज बच्चों याद रखना, सी टी थ्री का plus I effect C D three से अधिक है और सी डी थ्री का plus I effect C H three से अधिक है। ये बच्चों प्लस आई इफेक्ट का ऑर्डर है। लेकिन बच्चों प्लस एच की अगर मैं बात करूं, क्योंकि कार्बन और ट्राइट्रियम बॉन्ड मजबूत होता है, मजबूत इलेक्ट्रॉन, मजबूत बॉन्ड जल्दी इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, तो प्लस एच का जो ऑर्डर होता है वो बेटा जी ये होता है, हाइपर कंजुगेशन का ऑर्डर ये होता है, ठीक है, ये बात याद रखना। सी एच थ्री का भले ही प्लस आई कम है लेकिन उसका प्लस एच अधिक होता है, किससे? सी डी थ्री से। ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, काम की होती है, याद रखने की है, ठीक है। तो अगर हमारे बच्चों को ये बातें क्लियर है तो अब देखिए बेटा जी हम इस सवाल को समझ सकते हैं। देखिए हमारे पास ये कार्बोकैटायन है, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी हमको कंपेयर करनी है। मॉलिक्यूल में जब भी इस तरह के सवाल होते हैं जो कॉमन हिस्सा होता है उसको पहले अलग कर लेते हैं। देखिए भाई दिस पार्ट इज कॉमन, ये पार्ट देखिए भाई हर मॉलिक्यूल में सेम है, जो पार्ट हर मॉलिक्यूल में सेम होगा उसका असर बेटा जी हर जगह बराबर का ही होगा, उसका असर सर हर जगह बराबर का होगा, वो पार्ट बेटा जी हर जगह सेम ही लगेगा, ठीक है। तो ये पार्ट बेटा जी हर जगह सेम होगा, this part is same everywhere, ठीक है सर। अगर ये चीज हर जगह सेम होगा तो इनकी स्टेबिलिटी में इसके इफेक्ट से कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि हर जगह बराबर इफेक्ट का आ रहा है। अब सवाल आता है ये सी एच थ्री क्या करेगा? बेटा देखो C H three plus I effect लगाएगा और हाइपर कंजुगेशन लगाएगा। कैसे हाइपर कंजुगेशन? सी एच थ्री का अल्फा हाइड्रोजन बेंजीन की पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करेगा और इस तरीके से ये बेंजीन के ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन देगा, और पैरा पे इलेक्ट्रॉन देगा तो पैरा पे कार्बोकैटायन को स्टेबलाइज करेगा। अब देखो बेटा अगर मैं प्लस आई की बात करूं, प्लस आई से स्टेबिलिटी बढ़ेगी, यहाँ पे प्लस आई और ज्यादा है, थोड़ा और बढ़ेगी, हाइपर कंजुगेशन मतलब प्लस आई इसका और ज्यादा होगा आइसोप्रोपाइल का, और यहाँ पर प्लस आई सबसे अधिक होगा, ठीक है। तो प्लस आई का ऑर्डर इस तरह से है। लेकिन प्लस एच की अगर मैं बात करूँगा, हाइपर कंजुगेशन की बात करूँगा, हाइपर कंजुगेशन बच्चों, हाइपर कंजुगेशन यहाँ पर सबसे ज्यादा है क्योंकि यहाँ पे थ्री अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन कम है क्योंकि दो अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पर सिर्फ एक अल्फा हाइड्रोजन है, हाइपर कंजुगेशन काफी कम है, और यहाँ पर नो अल्फा हाइड्रोजन, तो हाइपर कंजुगेशन है ही नहीं, ठीक है। अब अगर हमको इनकी स्टेबिलिटी ऑर्डर कंपेयर करना है, अगर हमको इनकी स्टेबिलिटी ऑर्डर कंपेयर करना है तो प्लस आई से भी स्टेबिलिटी बढ़ रही है, प्लस एच से भी बढ़ रही है। भले ही यहाँ पे प्लस आई ज्यादा है बट हाइपर कंजुगेशन नहीं है, भले ही यहाँ पे इंडक्टिव कम है बट हाइपर कंजुगेशन अधिक है। तो इसीलिए दोस्तों इनमें जो स्टेबिलिटी का ऑर्डर होगा वो इनमें स्टेबिलिटी का ऑर्डर सीधे सीधे ये होगा, this carbocation is more stable, और बच्चे लोग इस कार्बोकेटाइन को स्टेबल कर देते हैं प्लस आई के कारण, बट नहीं, ये कार्बोकेटाइन ज्यादा स्टेबल है क्योंकि इसमें हाइपर कंजुगेशन अधिक लग रहा है, ठीक है। इस बात को हमने ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए साहब, ओके ग्रेट नाइस वंडरफुल। चलिए साहब, अब आते हैं हम लोग कहां पर, एरोमेटिक इफेक्ट पे आते हैं। एरोमेटिक इफेक्ट सभी इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में सबसे मजबूत इफेक्ट होता है, सबसे तगड़ा इफेक्ट हमारा कौन सा होता है, एरोमेटिक इफेक्ट। एरोमेटिक इफेक्ट सभी इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में सबसे तगड़ा होता है। कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक कब होता है बच्चों, कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक होता है जब वो कुछ सर्टेन कंडीशंस को फुलफिल करता है। सर कौन कौन सी सर्टेन कंडीशन को फुलफिल करता है बच्चों, देखिए अगर किसी मॉलिक्यूल में ये कंडीशन साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई हो रही है, कौन कौन सी कंडीशन, मॉलिक्यूल साइक्लिक है, full conjugation, complete conjugation, complete conjugation inside ring, complete conjugation inside ring. बच्चों रिंग के अंदर फुल कंजुगेशन है, रिंग के अंदर के सारे एटम में बच्चों अगर रेजोनेंस इन्वॉल्व है, ठीक है, बंदा साइक्लिक है, सारे एटम में सर रेजोनेंस है, फुल कंजुगेशन है, all atoms in ring involve in resonance, ठीक है, प्लेनर है। अब देखिए भाई प्लेनैरिटी की जो कंडीशन है वो आप मॉलिक्यूल में खुद से नहीं देख सकते हो आप, ठीक है, मॉलिक्यूल में आप खुद से नहीं देख पाओगे, आप प्लेनैरिटी कंडीशन आप मॉलिक्यूल में खुद से नहीं देख पाओगे, आपको पहले से पता होनी चाहिए, या तो फिर एस आई आर इफेक्ट वाला सीन लग रहा है तो। तो अगर मॉलिक्यूल में रेजोनेंस हो रहा है तो आप मान सकते हो वो प्लेनर होगा, अगर मॉलिक्यूल में हाइब्रिडाइजेशन sp2 या sp है तो आप मान सकते हो प्लेनर होगा। लेकिन कई बार कुछ जगहों पे नोन फैक्ट्स होते हैं जहां पर हम ये पढ़े होते हैं कि सर वहां पे प्लेनैरिटी लूज हो जाती है, तो अगर आपने कहीं पे देखा सर प्लेनैरिटी लूज होगी तो वहां पे रेजोनेंस नहीं होगा, ठीक है। बंदा साइक्लिक है, फुल कंजुगेशन है, सारे एटम में रेजोनेंस है, प्लेनर है, and inside ring, inside ring number of electron in resonance, inside ring number of electron in resonance is 4n plus 2 pi electron, 4n plus 2p electron Four n plus two resonance electron, ठीक है बच्चों, रिंग के अंदर दोस्तों, रिंग के अंदर रेजोनेंस में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या, दोस्तों रिंग के अंदर रेजोनेंस में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या four n plus two P electron, four n plus two pi electron, four n plus two resonance electron, ये है रेजोनेंस के अंदर, रिंग के अंदर बच्चों, रिंग के अंदर रेजोनेंस में, रिंग के अंदर आपको मतलब किससे, सिर्फ रिंग से, रिंग से बाहर आपको मतलब नहीं। अगर रिंग के अंदर रेजोनेंस में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या इतनी है, ये सारी कंडीशन फुलफिल होने पर साइक्लिक सारे एटम में रेजोनेंस प्लेनर और इतने इलेक्ट्रॉन, ये जो इलेक्ट्रॉन इनको आप ऐसे भी कर सकते हो सर, दो, छह, दस, चौदह, अठारह इलेक्ट्रॉन इन रेजोनेंस, ये भी कह सकते हो, इसको हकल रूल भी कहते हैं। तो अगर मॉलिक्यूल में सर ये सारी कंडीशन साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई हो रही हैं तो हम क्या कहेंगे सर, मॉलिक्यूल हमारा एरोमेटिक होगा। When all these conditions are satisfied, when all these conditions are satisfied we will say molecule will be aromatic. और एरोमेटिक होने पे मॉलिक्यूल हाईली स्टेबल हो जाएगा, मॉलिक्यूल बेटा बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, मॉलिक्यूल दोस्तों हाईली स्टेबल होगा। और अगर मॉलिक्यूल सर हाईली स्टेबल होगा दोस्तों, अगर मॉलिक्यूल हमारा हाईली स्टेबल होगा तो ध्यान रखना, अगर मॉलिक्यूल बच्चों हाईली स्टेबल होगा तो ध्यान रखना, एरोमेटिक होने पर बंदे में रेजोनेंस की जो स्टेबिलिटी है वो दस गुना बढ़ जाती है। एरोमेटिक होने पर बंदे में जो स्टेबिलिटी है सर वो दस गुना बढ़ जाती है, टेन टाइम्स रेजोनेंस का इफेक्ट बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि अगर बंदा एरोमेटिक होता है तो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करने वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को बिलोंग करते हैं और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन काफी स्टेबिलिटी प्रदान करते हैं। तो ये सब बच्चों कंडीशंस को फॉलो करना है, ठीक है। अब कुछ कुछ एरोमेटिक मॉलिक्यूल्स हम लोगों को सर पता होने चाहिए, ठीक है भाई। जैसे कि ये है हमारा पायरिडीन एरोमेटिक है, इमिडाजोल एरोमेटिक है, फ्यूरान एरोमेटिक है। खुद से समझना क्या होगा, खुद से समझना क्या होगा, खुद से समझना क्या होगा, ठीक है।
देखिए दोस्तों ये सब मॉलिक्यूल हमारे एरोमेटिक होते हैं, ठीक है। इनमें से देखिए कुछ मॉलिक्यूल मैंने अभी छुपाए हुए हैं, वो इसलिए छुपाए हुए क्योंकि मैं चाहता हूँ वो आपको एकदम रटे होने चाहिए, एकदम रटे होने चाहिए, क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। भाई देखिए हमारा पिरिडीन है और पिरिडीन हमारा एरोमेटिक होता है। पिरिडीन इज एरोमेटिक क्यों? क्योंकि सर साइक्लिक है, सारे एटम में रेजोनेंस है, और रेजोनेंस में कितने इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं। देखिए ये जो लोन पेयर है ये, ये रेजोनेंस में भाग नहीं लेगा, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है अगर किसी एटम के पास पाई बॉन्ड लोन पेयर दोनों होते हैं तो रेजोनेंस में सिर्फ पाई बॉन्ड भाग लेता है। तो यहाँ पर बच्चों सिर्फ रिंग वाले पाई बॉन्ड ही रेजोनेंस करेंगे and this molecule is aromatic, ठीक है भाई। ये मॉलिक्यूल हमारा सर एरोमेटिक होगा, तो this molecule is aromatic, pyridine is aromatic, ठीक है, ग्रेट। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इमिडाजोल पे। सर ये इमिडाजोल है और इमिडाजोल भी हमारा एरोमेटिक है इस कारण से, इमिडाजोल भी हमारा सर एरोमेटिक है जिस कारण से ये सर इमिडाजोल है and this is also aromatic. Imidazole भी हमारा सर एरोमेटिक है क्योंकि उसमें रेजोनेंस में इतने इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं। यहाँ पर ये लोन पेयर तो रेजोनेंस में भाग नहीं लेगा, लेकिन ये लोन पेयर रेजोनेंस में भाग लेगा। टोटल छह इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, वहाँ तीन पाई बॉन्ड छह इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड एक लोन पेयर रेजोनेंस में भाग लेगा। फ्यूरान इज ऑल्सो एरोमेटिक, यहाँ पर भी रेजोनेंस में इतने इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, ये भी हमारा सर एरोमेटिक होगा, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों याद रखना, ये साइक्लिक रिंग वाला केस याद रखना। देखो तीन पाई बॉन्ड पर प्लस चार्ज, मतलब थ्री मेंबर रिंग पे plus charge, three member ring पे प्लस चार्ज तो एरोमेटिक होगा, फाइव मेंबर रिंग पे माइनस चार्ज तो एरोमेटिक होगा, और सेवन मेंबर रिंग में प्लस चार्ज तो एरोमेटिक होगा। You we need to remember these thing कि ये आयंस एरोमेटिक होते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Three member ring with plus charge aromatic है, five member ring with minus charge aromatic है, and seven member ring with plus charge aromatic है। ये हमको रटा होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो मॉलिक्यूल है सर साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयन, साइक्लोपेंटाडाइइनाइल आयन, ये सर एरोमेटिक होता है। रेजोनेंस में रिंग के अंदर छह इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, रेजोनेंस में रिंग के अंदर छह इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, एरोमेटिक है। रेजोनेंस में रिंग के अंदर दो इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, कार्बोकेटाइन के पास कोई इलेक्ट्रॉन तो नहीं है, बस पी ऑर्बिटल है, तो दो इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, एरोमेटिक है। और रेजोनेंस में रिंग के अंदर छह इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, तीन पाई बॉन्ड और कार्बोकेटाइन के एमटीपी ऑर्बिटल, ये सब एरोमेटिक है, ठीक है। यहां पर बच्चों ध्यान रखिएगा, देखिए एरोमेटिसिटी देखते समय हमें सिर्फ रिंग से मतलब है, रिंग के बाहर क्या है उससे नहीं मतलब, हमें सिर्फ रिंग के अंदर से मतलब है। रिंग में छह इलेक्ट्रॉन है, एरोमेटिक होगा, ठीक है। यहां पर हम लोगों को सिर्फ रिंग से मतलब है, और रिंग में अगर हम ध्यान देंगे तो सर ये छह इलेक्ट्रॉन है, तीन पाई बॉन्ड, रेजोनेंस में भाग लेंगे, एरोमेटिक होगा, ठीक है। यहां पर रिंग के अंदर बोरॉन न्यूट्रल है, न्यूट्रल बोरॉन के पास एम्प्टी पी ऑर्बिटल है, that's how it can resonance, और ऑक्सीजन का एक लोन पेयर, तो दो पाई बॉन्ड और एक लोन पेयर, छह इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस करेंगे। बोरॉन के पास एम्प्टी पी ऑर्बिटल है, कोई इलेक्ट्रॉन तो नहीं बट रेजोनेंस करेगा वो, ठीक है, ये चीज। और ये केस काफी इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में बार बार बच्चों को बताते हैं sir fused cyclic compound. Sir ji fused cyclic compound में दोस्तों, फ्यूज्ड साइक्लिक कंपाउंड में बच्चों, फ्यूज्ड साइक्लिक कंपाउंड में जहां पर कई बेंजीन रिंग, कई रिंग्स आपस में जुड़ी होती हैं through adjacent carbon, adjacent carbon के द्वारा कई रिंग आपस में जुड़ी होती है, तो फ्यूज्ड साइक्लिक कंपाउंड। दोस्तों इन फ्यूज्ड साइक्लिक कंपाउंड में हमें सिर्फ आउटर रिंग को देखना होता है, आउटर रिंग पे कंडीशन लगानी है, किसी एक रिंग पे नहीं लगाओ, सिर्फ आउटर रिंग पे लगाओगे। और यहाँ पे आउटर रिंग को देखेंगे सर साइक्लिक है, सारे एटम में रेजोनेंस है, अल्टरनेट पाई बॉन्ड है, और कितने पाई बॉन्ड है, पांच पाई बॉन्ड, पांच पाई बॉन्ड मतलब दस इलेक्ट्रॉन, फोर एन प्लस टू में एन बराबर टू रखने पर यह भी एरोमेटिक है। तो ये सारे बंदे सर एरोमेटिक होते हैं, और एरोमेटिक होने के कारण ये सब के सब सर वेरी वेरी स्टेबल होते हैं, ये सब के सब सर बहुत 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 स्टेबल होते हैं, ठीक है भाई। इतनी चीजों को सर हमने ध्यान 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 रखने का है। चलिए सर, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा बात, ठीक है। चलिए अब देखिए एरोमेटिक में ही एक और कंसेप्ट होता है एंटी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक का, इसको भी हम लोग ध्यान दे देते हैं। Anti aromatic structure, anti aromatic compound. Sir ऐसे कंपाउंड बच्चों, ऐसे कंपाउंड दोस्तों, ऐसे कंपाउंड जो एरोमेटिक नहीं होते हैं, ठीक है, ऐसे कंपाउंड जो एरोमेटिक नहीं है, लेकिन सिर्फ एरोमेटिक नहीं होने से मतलब नहीं, हमने वर्ड जब एंटी जोड़ दिया है तो एरोमेटिक का उल्टा, तो ऐसे मॉलिक्यूल जो रेजोनेंस के कारण बहुत बहुत अनस्टेबल होते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल जो बहुत बहुत अनस्टेबल होते हैं, वेरी वेरी अनस्टेबल सर, वो होते हैं हमारे क्या सर, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड, ठीक है। ऐसे मॉलिक्यूल जो बहुत बहुत अनस्टेबल होते हैं वो होते हैं हमारे सर क्या, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड। और एंटी एरोमेटिक कंपाउंड सर जी कौन होंगे, जरा समझते हैं हम लोग जरा। एंटी एरोमेटिक कंपाउंड ऐसे बंदे जो साइक्लिक हैं, full conjugation in ring, full conjugation in ring, planar हैं, and inside ring, inside ring number of electron in resonance, number of electron in resonance and inside ring number of electron in resonance is 4, 8, 12, 16 etcetera. इसे हम 4n pi electron, 4np electron और 4n रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन भी कह सकते हैं।
अगर रिंग के अंदर रेजोनेंस में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या इतनी है और मॉलिक्यूल ये सारी कंडीशंस को साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई कर रहा है तो बंदा एंटी एरोमेटिक होगा और ऐसा होने पे बंदा बहुत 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 अनस्टेबल हो जाएगा। It will become very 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 unstable. ठीक है भाई, ये चीज है। एंटी एरोमेटिक कंपाउंड उतना ही अनस्टेबल है जितना एरोमेटिक स्टेबल है। याद रखना, केमिकल बॉन्डिंग, एमओटी का कंसेप्ट, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जितनी स्टेबल होती है एंटी बॉन्डिंग वाली उतनी ही अनस्टेबल होती है। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जितनी स्टेबल है एंटी बॉन्डिंग वाली उतनी ही अनस्टेबल होती है, ये बात याद रखना। तो एरोमेटिक में इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होते हैं और एंटी एरोमेटिक में रेजोनेंस वाले electron anti bonding molecular orbital में होते हैं, इसीलिए बंदा बहुत अनस्टेबल होता है। ठीक है, ये चीज। इसमें एक तीसरी कैटेगरी होती है हमारी नॉन एरोमेटिक की। इसमें एक तीसरी कैटेगरी होती है हमारी नॉन एरोमेटिक की, और नॉन एरोमेटिक कंपाउंड वो हैं जो ना एरोमेटिक है ना एंटी एरोमेटिक है। तो अगली कंडीशन हमारी नॉन एरोमेटिक, अगली कंडीशन है सर हमारी non aromatic compound, cyclic compound. दोस्तों cyclic compound which are neither aromatic, which are neither aromatic, cyclic compound which are neither aromatic nor anti-aromatic, cyclic compound which are neither aromatic nor anti-aromatic, they are called, they are called non-aromatic compound, they are called non-aromatic compound. Sir वो हमारे नॉन एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। ऐसे साइक्लिक कंपाउंड जो ना तो एरोमेटिक है ना एंटी एरोमेटिक है, वो हमारे क्या होते हैं सर, नॉन एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। And order of stability sir ji, order of stability sir ji, order of stability की अगर हम बात करते हैं तो हम ये पाते हैं, अगर सर हम ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो सर हम ये पाते हैं कि एरोमेटिक कंपाउंड सबसे ज्यादा स्टेबल है, एरोमेटिक कंपाउंड से सबसे ज्यादा स्टेबल है, फिर नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है, और एंटी एरोमेटिक तो माशाअल्लाह बहुत बहुत अनस्टेबल होते हैं, ये तो सर बहुत बहुत अनस्टेबल होते हैं। ठीक है, ये चीजें। यहां पर दो मॉलिक्यूल का केस हमको याद रखने का है। यहां पे सर जी दो मॉलिक्यूल का केस हमको याद रखने का है कि भाई साहब ये दो मॉलिक्यूल साइक्लोऑक्टाटेट्राइन, साइक्लोऑक्टाटेट्राइन और एनुलिन टेन, एनुलिन 10, ये दोनों ही मॉलिक्यूल नॉन प्लेनर होते हैं। Both these molecules are non planar, both of these, both of these molecule are non planar, both of these molecule are non planar, इसीलिए बेटा ये नॉन एरोमेटिक होते हैं। इसीलिए बेटा जी ये क्या होते हैं, नॉन एरोमेटिक होते हैं। These compounds are non aromatic in nature. कौन कौन? साइक्लोऑक्टाटेट्राइन एंड एनुलिन 10, ठीक है, इसको एनुलिन 8 भी कह सकते हैं। एनुलिन कौन होते हैं सर? मोनोसाइक्लिक कंपाउंड, जिनमें फुल कंजुगेशन होता है अल्टरनेट पाई बॉन्ड का, और उसमें ब्रैकेट के अंदर जितने कार्बन है उस हिसाब से हम लोग करते हैं। मोनोसाइक्लिक सिंगल रिंग होनी चाहिए ये चीज, ठीक है, ये चीज। तो एनुलिन 8 और एनुलिन 10 दोनों नॉन प्लेनर होते हैं, इसलिए दे आर नॉन एरोमेटिक होते हैं, ठीक है, ये बात हमको याद रखनी है। चलिए सर, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड के स्ट्रक्चर सर हम लोग ले सकते हैं। ये एंटी एरोमेटिक है हमारे पास, ये एंटी एरोमेटिक है। अरे इसको तो हमने एरोमेटिक बोला था बेटा, अगर नेगेटिव चार्ज है तो एरोमेटिक होगा, पॉजिटिव चार्ज है तो एंटी एरोमेटिक होगा, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। सर इसको भी हमने एरोमेटिक बोला था, अरे बेटा अगर पॉजिटिव चार्ज है तो एरोमेटिक होगा, नेगेटिव चार्ज है तो एंटी एरोमेटिक होगा। और इसी तरह से यहाँ पर, यहाँ पर भी वही चीज हो जाएगी, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो एरोमेटिक और अगर नेगेटिव चार्ज है तो एंटी एरोमेटिक, ठीक है भाई, ये चीज याद रखना। तो ये सब कुछ हमारे एंटी एरोमेटिक हैं and they are very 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 unstable, ठीक है साहब। चलिए बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। चलिए साहब अब आते हैं सर स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन पे। ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है। अब देखिए जितने हमने इफेक्ट्स पढ़ लिए हैं, अब हमने बच्चों देखिए इन्हीं इफेक्ट्स को सर अब कंबाइन करना है और सारी चीजों पे सर लगाना है। Carbocation, carbanion, alkene, acid base, सब जगह सारी चीजों को अब हमको लगाना है। तो सारी चीजों की अब समरी आने वाली है, ठीक है, सारे इफेक्ट को अब कंबाइनली अप्लाई कर रहे हैं। देखिए बच्चों ध्यान से समझिएगा, अगर हम बच्चों कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो सर देखिए कार्बोकैटायन को स्टेबिलिटी किससे मिलती है? Carbocation get stabilise by, carbocation get stabilise by किस किस इफेक्ट से? प्लस एम इफेक्ट से स्टेबिलिटी बढ़ेगी, रेजोनेंस से स्टेबिलिटी बढ़ेगी, रेजोनेंस मतलब पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज हो रहा है उससे स्टेबिलिटी बढ़ेगी, hyper conjugation alkyl group alpha hydrogen उससे भी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, और प्लस आई इफेक्ट। हमने इन और इफेक्ट्स को इसी सीक्वेंस में लगाना है सर। हमने कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी में इन इफेक्ट को इसी सीक्वेंस में सर लगाना है। सबसे ज्यादा स्टेबल कौन करेगा? प्लस एम, फिर रेजोनेंस डीलोकलाइज हो रहा है प्लस चार्ज, तो उसके बाद भैया जी हाइपर कंजुगेशन और सबसे weak effect plus I effect, ठीक है, इसको हमने इसी तरीके से लगाना है। अब देखिए ये इफेक्ट को जब हम लगाते हैं तो हम क्या पाते हैं सर? जब हम इन इफेक्ट को लगाते हैं तो देखिए हम क्या पाते हैं। ये बेटा ऑर्डर आपको याद रखना है, you need to remember this order. आपको बच्चों इस ऑर्डर को सर याद रखना है। क्या ऑर्डर है बच्चों? देखो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी में बेटा याद रखना, ये जो होता है ना कार्बोकेटाइन, ये सर सबसे स्टेबिलिटी प्रदान करता है। साइक्लोप्रोपाइल, साइक्लोप्रोपाइल के बगल में अगर प्लस चार्ज होता है ना सर, वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। इससे ज्यादा स्टेबिलिटी किसी ग्रुप के द्वारा कार्बोकेटाइन को नहीं मिलती। We need to remember this thing by memory, mind map, ठीक है। ये ग्रुप बच्चों, ये कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। मैंने पिछले वाले बच्चों, पिछले साल के मंजिल सीरीज में GOC का जो लेक्चर लिया था उसमें बच्चों को सिखाया था, डिटेल में बताया था कि जो साइक्लोप्रोपाइल ग्रुप होता है ये एक ऐसा ग्रुप है बच्चों, ये एक ऐसा ग्रुप है जो अपने आप से अनस्टेबल है और सुसाइड करना चाहता है, जो अपने आप से अनस्टेबल है सुसाइड करना चाहता है, और सुसाइड करने से पहले अपने सारे इलेक्ट्रॉन अपने भाई, अपने कार्बोकेटाइन को देना चाहता है। तो ये एक बहुत अनस्टेबल रिंग है और ये फटना चाहती है, टूटना चाहती है, डिकम्पोज करना चाहती है, और डिकम्पोज करने से पहले अपना सारा इलेक्ट्रॉन कार्बोकेटाइन को देना चाहता है। मैंने बच्चों को बताया था कि मान लीजिए बच्चों, खुदा ना खालसा ऐसा हो, बट मान लीजिए आपका एक दोस्त है और मान लीजिए वो मरने जा रहा है, वो ठीक है, अब वो मरने से पहले वो जा रहा है, आपने उसको समझाया, वो तो कहा नहीं भैया हम तो मर के रहेंगे। तो ऐसे में जब वो मरने जा रहा है, आपने उसे समझाया बट नहीं मान रहा है, तो ऐसे में आप उसको क्या कहोगे, भाई मरने जा रहा है तो मरने से पहले अपनी रोलेक्स की घड़ी मुझे देता जा, मरने से पहले अपनी ब्रांडेड जीन्स मुझे देता जा, मरने से पहले अपनी बढ़िया जो फरारी है उसकी चाबी मुझे देता जा। ये चीज़ है ना भाई, मरने के बाद तू क्या करेगा, अपना आईफोन मुझे देता जा। तो वही चीज़ यहाँ पर है। तो जो साइक्लोप्रोपाइल रिंग होती है ये अपने सारे इलेक्ट्रॉन कार्बोकेटाइन को दे देती है, तो ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन करती है और ये एक तरह का हाइपर कंजुगेशन होता है। कई लोग इसको डांसिंग रेजोनेंस व्हाटएवर वे आप जानना चाहो याद रखो, but you need to remember ये सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी देता है। उसके बाद इस तरह की दो रिंग है, उसके बाद इस तरह की एक रिंग है। इसको बेटा याद रखना, ये सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइंस होते हैं, ठीक है, ये चीजें। उसके बाद बेटा ये कार्बोकेटाइन, अब ये कार्बोकेटाइन क्यों स्टेबल है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं, बच्चा बच्चा जानता है। सर ये कार्बोकेटाइन एरोमेटिक है, यहां पर प्लस चार्ज ही इसको एरोमेटिक प्रदान कर रहा है, प्लस चार्ज के कारण ही बंदा एरोमेटिक है, इसलिए बहुत स्टेबल है। बहुत अच्छी बात है। इसके बाद, इसके बाद दोस्तों कौन आएगा, इसके बाद हमारे पास ये आएंगे रेजोनेंस, तीन तीन बेंजीन इनके साथ डीलोकलाइज कर रहा है। मौज है भाई तुम्हारी, तो मौज है, मौज है कार्बोकेटाइन तुम्हारी तो मौज है, ये बहुत स्टेबिलिटी प्रदान करेगा। अच्छा, अब इसके बाद बच्चों याद रखना jee Advanced 2014, jee Advanced 2014 में ये रूल लग गया था, ये मतलब आ गया था सवाल में, और बच्चों को याद रखना चाहिए कि सर टर्शरी ब्यूटाइल कार्बोकेटाइन में 9 अल्फा हाइड्रोजन है और 9 अल्फा हाइड्रोजन होने के कारण ये बेंजाइल कार्बोकेटाइन से ज्यादा स्टेबल होता है। हालांकि रेजोनेंस हाइपर कंजुगेशन से बड़ा है, बट यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन अत्यधिक संख्या में, इसलिए ये कार्बोकेटाइन इससे स्टेबल होता है, ठीक है। और उसके बाद फिर हमारा secondary carbocation and then primary carbocation, ठीक है। तो सिंपल कार्बोकेटायन जहां पे कोई हेटेरो एटम नहीं है वहां पर इन चीजों को ध्यान रखना, ठीक है, ये चीजें। अच्छा एक बात याद रखना, प्लस एम इफेक्ट काफी ज्यादा स्टेबिलिटी प्रदान करता है कार्बोकेटायन के बगल में। तो मैंने बताया हुआ है, फिर से बता रहा हूं, कभी भी बेटा जी अगर कार्बोकेटायन के बगल में लोन पेयर आता है तो ये बहुत बहुत स्टेबल हो जाएगा। रीजन बच्चों, चूंकि अब यहां पर रेजोनेंस होगा और इस रेजोनेंस के बाद इस कार्बोकेटायन का ऑक्टेट सर पूरा हो जाएगा। रेजोनेंस के बाद इस कार्बोकेटायन का ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, तो ये बहुत स्टेबिलिटी प्रदान करता है, ठीक है। तो इन कार्बोकेटायन को भी हम लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये कार्बोकेटायन की जिंदगी हमको याद रखनी है। चलिए सर अच्छी बात है, रेडिकल पे आते हैं। रेडिकल, रेडिकल की सर स्टेबिलिटी पे आते हैं। देखो ये चीज इंपॉर्टेंट है, रेडिकल उतने ज्यादा कॉमन नहीं होते, रेडिकल की स्टेबिलिटी पे आते हैं। देखिए radical get stabilise by, radical get stabilise by सबसे पहले रेजोनेंस, रेजोनेंस से रेडिकल को स्टेबिलिटी मिलती है। उनका अनपेड इलेक्ट्रॉन अगर डीलोकलाइज हो रहा है तो उससे रेडिकल को स्टेबिलिटी मिलेगी। फिर उसके बाद बच्चों हाइपर कंजुगेशन, हाइपर कंजुगेशन, तो रेजोनेंस और हाइपर कंजुगेशन बच्चों ये रेडिकल की जिंदगी में सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी प्रदान करते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हमारे पास सर इस तरह के रेडिकल हैं तो बहुत स्टेबल हैं, बहुत ही ज्यादा स्टेबल होंगे। इनकी जिंदगी के बारे में क्या करें, एकदम मौज है। इनकी जिंदगी के बारे में क्या करें सर, मौज ही मौज है, ठीक है, बहुत स्टेबल है। और उसके बाद फिर 3 degree radical, 9 alpha hydrogen, 2 degree radical, 6 alpha hydrogen and then 1 degree radical, 3 alpha hydrogen, ठीक है। तो यहां पर भी स्टेबिलिटी ऑर्डर वही रहेगा 3 2 1। यहां पर भी अल्फा हाइड्रोजन गिनेंगे। कैसे अल्फा हाइड्रोजन गिनते हैं? गोला बनाया जहां पी ऑर्बिटल है और उस गोले के पड़ोस वाले कार्बन के हाइड्रोजन गिन लिए। तो ये सर 9 अल्फा हाइड्रोजन है यहाँ पर और वहां पे 6 अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है, ये चीज है। चलिए साहब, तो रेडिकल को सिर्फ दो चीजें पसंद है, रेजोनेंस मतलब डीलोकलाइजेशन और हाइपर कंजुगेशन, बस ये दो चीजें। चलिए great, nice, wonderful. Carbanion, carbanion की अगर हम बात करें, अगर हम बच्चों कार्बेनाइन की बात करें सर, कार्बेनाइन में नेगेटिव चार्ज है। कार्बेनाइन कंपैरेटिवली काफी बढ़िया होते हैं, कार्बोकेटायन और फ्री रेडिकल से स्टेबल होते हैं क्योंकि उनका ऑक्टेट पूरा है, लेकिन कंपैरेटिवली चार्ज के कारण they are unstable. कार्बेनाइन को क्या पसंद है? माइनस एम इफेक्ट, रेजोनेंस और माइनस आई इफेक्ट, ठीक है, माइनस एम रेजोनेंस और माइनस आई इफेक्ट, ठीक है। कार्बेनाइन को भी देख लेते हैं भाई। सर माइंड मैप जब कर रहे हैं तो बच्चों का पूरा रिवीजन होना चाहिए, कोई भी चीज मिस नहीं होनी चाहिए।
Carbanion get stabilized by minus M effect, resonance, delocalization हो रहा है वो, और माइनस आई इफेक्ट। इन सबसे कार्बेनायन को स्टेबिलिटी मिलती है। ठीक है भाई, ये सभी कार्बेनायन के लिए अच्छे होते हैं। और बस वही करना है, नेगेटिव चार्ज जहां पे कम है, जहां पे बच्चों कार्बेनायन का नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है उतना बढ़िया हो जाएगा। ठीक है, प्लस आई इफेक्ट कार्बेनायन, कार्बेनायन के लिए बुरा होता है, उसे माइनस आई पसंद होता है, वो सब चीजें सवालों में भी कवर कर लेंगे, डोंट वरी एट ऑल। ठीक है साहब, चलिए ओके, बहुत अच्छी बात है। आते हैं बच्चों एसिडिक स्ट्रेंथ, यहां से बच्चों देखिए थोड़ा सा मैटर शुरू होता है। सबसे पहले बच्चों याद रखिए, कभी भी अगर हम किसी मॉलिक्यूल में सर, मॉलिक्यूल की अगर हमको एसिडिक स्ट्रेंथ सर कंपेयर करनी है, तो बच्चों मॉलिक्यूल की एसिडिक स्ट्रेंथ को कैसे कंपेयर करना है? To compare acidic strength of molecule सबसे पहले हमको यह देखना होता है कि मॉलिक्यूल में कौन सा फंक्शनल ग्रुप मौजूद है। बच्चों ध्यान सुनना, अगर हमको कभी भी यह देखना है कि हमारे पास दो मॉलिक्यूल है, कौन सा मॉलिक्यूल ज्यादा एसिडिक है, तो सबसे पहले आपको देखना है कि मॉलिक्यूल में एसिडिक फंक्शनल ग्रुप कौन सा है। अगर मॉलिक्यूल में हाई एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है, अगर मॉलिक्यूल में बच्चों हाई एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है तो वो बंदा ज्यादा एसिडिक होगा, और अगर मॉलिक्यूल में लो एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है बंदा कम एसिडिक होगा। तो सबसे पहले क्या देखते हैं सर, फंक्शनल ग्रुप, कि वो फंक्शनल ग्रुप की कितनी ताकत है H प्लस लूज करने की। देखो एसिड वो होता है जिसके पास H के ऊपर प्लस चार्ज है और H प्लस लूज करने की टेंडेंसी होती है। ठीक है, सबसे पहले याद रखिए। तो मॉलिक्यूल में फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, उससे H प्लस निकलने की टेंडेंसी कितनी है, इसको पहले सबसे पहले देखना जरूरी होती है। इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर मान लीजिए दो जानवर दौड़ रहे हैं तो रेस में कौन जीतेगा सर, जो तेज दौड़ने वाला जानवर है वो पहले जीतेगा। अगर जैसे रेस में मान लीजिए चीता और कुत्ता दौड़ रहे हैं तो चीता जो दौड़ेगा, क्योंकि चीता सर दौड़ने के लिए बना है, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक से वो दौड़ सकता है। आपने ये तो नहीं देखा कि चीता क्या सर दो दिन से खाना नहीं खाया हुआ है, सर चीता का नवरात्र का उपवास चल रहा है, सर चीता की बीवी सर मायके चली गई तो उदास है, ये सब तो हम नहीं देखेंगे ना। हम क्या बोलेंगे, चीता सर दौड़े जीतेगा। चीते की स्टेट क्या है, उसकी मेंटल स्टेट क्या है, डिप्रेशन में, ये सब तो नहीं बात करना सर। दौड़ेगा तो चीता दौड़ेगा, जीतेगा, ठीक है, ये चीज। इसी तरह से अगर मान लीजिए सर दो गाड़ियों में रेस हो रही है तो कौन सी गाड़ी सर जीतेगी? अगर सर लैम्बोर्गिनी है, लैम्बोर्गिनी है फरारी है तो सर ये जीतेंगी। सर ऐसा तो नहीं कि लैम्बोर्गिनी है फरारी सर उनका इंजन डाउन है तो नहीं जीत पाएंगी, ये सब नहीं ना। लैम्बोर्गिनी अगर रेस में है तो वो जीतेगी, अल्टो को तो हरा ही देगी, <laughs> नैनो को हरा देगी, ये चीज़ है। तो आप सबसे पहले क्या देखते हैं सर, गाड़ी का नेचर क्या देख रहे हैं, जानवर का नेचर। ऐसे ही एसिड का नेचर देखोगे आप, मॉलिक्यूल में कौन सा एसिडिक फंक्शनल ग्रुप मौजूद है ये पहले देखते हैं। अगर मॉलिक्यूल में ज्यादा एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है सीधे सीधे वो ज्यादा एसिडिक होगा, कम एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है कम एसिडिक होगा, ठीक है। अगर मॉलिक्यूल में फंक्शनल ग्रुप सेम होते हैं तब क्या लगाते हैं, तब लगाएंगे A negative B positive. Acid पे जितना ज्यादा माइनस आई माइनस एम उतना ज्यादा एसिडिक, जितना ज्यादा प्लस आई प्लस एम उतना कम एसिडिक, ये चीज है, ठीक है, ये चीज है। तो इस चीज को हमने याद रखना है।
To compare acidic strength of molecule, to compare acidic strength of molecule, to compare acidic strength of molecule, बच्चों मॉलिक्यूल की एसिडिक स्ट्रेंथ अगर कंपेयर करनी है, सबसे पहला point compare nature of acidic functional group, compare nature of acidic functional group present in molecule, nature of acidic functional group present in molecule, compare nature of acidic functional group present in molecule. Molecule में कौन सा एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है उसको पहले देखेंगे हम, ठीक है, उसका पहले नेचर देखेंगे। When nature is same, अगर बच्चों फंक्शनल ग्रुप सेम है, if functional group is same, if functional group is same, if functional group is same, then apply electronic effect, then apply electronic effect. अगर बच्चों फंक्शनल ग्रुप सेम है तब हम लोग इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट अप्लाई करेंगे। कौन सा इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट? सर एसिड को क्या पसंद है? ए नेगेटिव। एसिड की पावर माइनस आई इफेक्ट से बढ़ेगी, माइनस एम इफेक्ट से एसिड की पावर और बढ़ेगी, ठीक है, ये बात याद रखेंगे। माइनस आई और माइनस एम लगने पर एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। ये माइनस आई माइनस एम कहां लगेगा सर? जो ग्रुप्स अटैच है उनका इफेक्ट फंक्शनल ग्रुप के ऊपर, मॉलिक्यूल में फंक्शनल ग्रुप के ऊपर जितना ज्यादा माइनस आई माइनस एम लगेगा उतना ज्यादा एसिडिक होगा, ये चीज, ठीक है, ये चीज है। देखिए अब कौन सा फंक्शनल ग्रुप ज्यादा एसिडिक होता है बेटा, ये सीरीज हमको एक याद रखनी है। अब चूंकि हमने पूरी GOC को सर माइंड मैप के थ्रू रिवाइज कर लिया है, तो सर अब हम लोग इन सीरीज को एक बार देख सकते हैं। देखो बेटा, सबसे पहले तो इनऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं, H C L, H N O three, H two S O four, H I, ये सब होते हैं। लेकिन ऑर्गेनिक एसिड में सबसे पहले सल्फोनिक एसिड काफी एसिडिक होता है। उसके बाद बेटा picric acid. Sir picric acid क्या है? सर पिक्रिक एसिड ये होता है 2,4,6 ट्राइनाइट्रोफिनॉल। सर इसमें तीन तीन एन ओ टू का माइनस एम इफेक्ट फिनॉल को अत्यधिक एसिडिक कर देता है, इतना ज्यादा एसिडिक कर देता है कि सर फिनॉल हमारा बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाता है, वो कार्बोक्सिलिक एसिड से भी ज्यादा एसिडिक हो जाता है, ठीक है। तीन तीन एन ओ टू का minus I minus M phenol की एसिडिक पावर को इनहेंस कर देता है, ये चीज हमारी होगी। इसके बाद बेटा जी squaric acid. Sir squaric acid क्या होता है? ये होता है स्क्वायरिक एसिड अगर दो H प्लस लूज आउट करेगा दोस्तों, स्क्वायरिक एसिड अगर दो H प्लस लूज आउट करेगा तो बच्चों स्क्वायरिक एसिड से दो H प्लस लूज करने के बाद इसमें आइडेंटिकल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं और ये भी बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाता है, ठीक है, ये चीज स्क्वायरिक एसिड। फिर डाइनाइट्रोफिनॉल, ऑर्थोपैरा पे अगर दो एन ओ टू लगे हैं तो भी ये कार्बोक्सिलिक एसिड से ज्यादा एसिडिक होगा, ठीक है, ये चीज। उसके बाद हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड।
उसके बाद कार्बोक्सिलिक एसिड, फिर carbonic acid, S H, S H group काफी एसिडिक होता है क्योंकि सल्फर हाइड्रोजन का बॉन्ड कमजोर है। ये एरोमेटिक अल्कोहल से भी ज्यादा एसिडिक है, एरोमेटिक अल्कोहल से भी ज्यादा एसिडिक है, हालाँकि दोनों का बराबरी होते हैं, मोर और लेस दोनों का पीके अराउंड 9.5 के आसपास होता है, बट थोड़ा सा ज्यादा है। उसके बाद साइक्लोपेंटाडाइन, ये सभी हाइड्रोकार्बन में सबसे ज्यादा एसिडिक होता है क्योंकि H प्लस लूज करने के बाद अगर ये H प्लस लूज कर देता है तो ये एरोमेटिक हो जाता है, ठीक है, ये चीज। उसके बाद पानी, फिर एलिफेटिक अल्कोहल, फिर हमारे पास टर्मिनल एल्काइन, और ये हमारे पास चीजें रहेंगी, ठीक है। सभी हाइड्रोकार्बन में टर्मिनल एल्काइन काफी एसिडिक है, टर्मिनल एल्काइन से भी ज्यादा एसिडिक साइक्लोपेंटाडाइन होता है क्योंकि H प्लस निकलने के बाद ये एरोमेटिक बन जाता है। तो this is the order of acidic strength. Sir ये एसिडिक स्ट्रेंथ की ऑर्डर हमको याद रखना है। तो सबसे पहले देखना है कि अगर मॉलिक्यूल में सल्फोनिक एसिड है हमेशा ज्यादा एसिडिक होगा, कुछ नहीं लगाने का, सीधे सीधे सल्फोनिक एसिड है ज्यादा एसिडिक होगा, ठीक है, ये चीज है। अगर फंक्शनल ग्रुप सेम है तो फिर ए नेगेटिव बी पॉजिटिव। सवाल अभी करेंगे उसमें सबको सीख जाएँगे। चलिए बच्चों, एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने में there is one more thing which we need to remember. Acidic strength compare करने में there is one more thing which we need to compare. क्या? एसिडिक स्ट्रेंथ अगर हम कंपेयर कर रहे हैं तो हमें एक और चीज को देखना है। क्या sir? Ortho effect in molecule. Ortho effect in molecule. Sir ji molecule में ऑर्थो इफेक्ट। अब ये ऑर्थो इफेक्ट क्या कहता है? बेंजोइक एसिड में बच्चों, बेंजोइक एसिड में कभी भी ऑर्थो पोजीशन पे कोई भी ग्रुप लगेगा, बेंजोइक एसिड में कभी भी बच्चों ऑर्थो पोजीशन पे कोई भी ग्रुप लगेगा तो irrespective of its electronic effect, irrespective of its electronic effect, ये बंदा हमेशा ज्यादा एसिडिक होगा। आपको इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट देखने का ही नहीं है। ये बंदा हमेशा बच्चों ज्यादा एसिडिक होगा अगर वही ग्रुप मेटा और पैरा पे लगा है उससे, और अगर वो ग्रुप नहीं लगा है मतलब सिंपल बेंजोइक एसिड है उससे, ठीक है। तो what is ortho effect? Ortho effect कहता है all ortho substituted benzoic acid, ortho substituted benzoic acid are always more acidic than meta and para substituted benzoic acid irrespective of electronic effect of attached group, irrespective of electronic effect of attached group. Group क्या अटैच है उसके इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट से हमें कोई मतलब नहीं। कभी भी कोई ग्रुप ऑर्थो पोजीशन पे लगेगा तो एक तरह का एस आई आर इफेक्ट लग जाता है और उसके कारण एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। ये ऑर्थो इफेक्ट सबसे हाईएस्ट किसका होता है? NO2 का होता है। सबसे हाईएस्ट बच्चों ऑर्थो इफेक्ट NO2 का होता है, फिर OH का होता है। OH अपनी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की पावर से एसिडिक स्ट्रेंथ को एनहांस करता है। और उसके बाद बच्चों साइज ऑफ ग्रुप देखते हैं।
जो ग्रुप जितना बड़ा होगा उसका ऑर्थो इफेक्ट भी उतना ज्यादा होगा। ऑर्थो इफेक्ट ज्यादा होना मतलब उसके ऑर्थो पोजीशन पे लगने से एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है, ये बात याद रखना। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। तो बेंजोइक एसिड, बेंजोइक एसिड कभी भी ऑर्थो पोजीशन पे कोई ग्रुप लगेगा हमेशा एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। यहाँ पे एक अलर्ट हमको याद रखना है, एक नोट याद रखेंगे। हम लोग बच्चों को हमेशा कहते हैं कि बच्चों ऑर्थो इफेक्ट को आप अपनी जिंदगी के किसी और कार्य के लिए नहीं लगाएंगे। जैसे बच्चों से कई बार मजाक करते हैं कि आज घर में खाना अच्छा नहीं बना है, क्यों नहीं अच्छा बना है? क्योंकि आज ऑर्थो इफेक्ट लगा हुआ है। मैं आज स्कूल नहीं आया, क्यों नहीं आया? ऑर्थो इफेक्ट के कारण। तो हम लोग कई बार मजाक में, बैचेस में मजाक करते हैं बच्चों के साथ कि भाई ऑर्थो इफेक्ट आप कहीं पर भी मत लगा दीजिएगा, ऑर्थो इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ बेंजोइक एसिड में लगता है, किसी और जगह पे ऑर्थो इफेक्ट नहीं लगाते हैं, ठीक है। Ortho effect, ortho effect is only applicable, is only applicable in comparing, ortho effect is only applicable in comparing acidic strength, acidic strength of benzoic acid derivative. इसके अलावा ये कभी भी कहीं और नहीं लगेगा, ठीक है। ऑर्थो इफेक्ट हमने सिर्फ और सिर्फ बेंजोइक एसिड के डेरिवेटिव पे ही लगाना है एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने में। बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। चलिए भाई, काफी हो गई चीजें अपनी। चलिए सर, अब आते हैं बेसिक स्ट्रेंथ पे। बेसिक स्ट्रेंथ पे आते हैं, बहुत देर से बोले जा रहे हैं, थोड़ा सा प्यास भी लगाइए, जरा पानी भी पी लिया जाए, ये चीज ओके। चलिए साहब, अब जरा बेसिक स्ट्रेंथ की भी जरा बातचीत कर लेते हैं। बेसिक स्ट्रेंथ का सीन देखिए, अगर हम मॉलिक्यूल में बच्चों देखिए बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर कर रहे हैं तो यहां पर भी बच्चों सबसे पहले हमको क्या देखना है, फंक्शनल ग्रुप। मॉलिक्यूल में कौन सा फंक्शनल ग्रुप है पहले ही देखते हैं। नॉर्मली बेसिस में याद रखना आपको नाइट्रोजन कंपाउंड मिलते हैं। नॉर्मली आपको कौन मिलेंगे, nitrogen compound. Normally you will get nitrogen compound for comparing basic strength. Neutral molecules में बच्चों याद रखना, न्यूट्रल नाइट्रोजन कंपाउंड में याद रखना सर ग्वानिडीन, सर ये ग्वानिडीन बहुत ज्यादा बेसिक होता है। अब ग्वानिडीन बहुत फ्रीक्वेंटली एग्जाम में आ रहा है, और ग्वानिडीन क्या होता है, अगर कभी भी कोई कार्बन तीन नाइट्रोजन से अटैच है तो ये डबल बॉन्ड वाला नाइट्रोजन बहुत बेसिक होता है, उसमें डबल बॉन्ड वाला नाइट्रोजन बहुत बेसिक है। क्या पहचान है ग्वानिडीन की? मॉलिक्यूल में एक कार्बन तीन नाइट्रोजन से अटैच है, दो सिंगल बॉन्ड एक डबल बॉन्ड। डबल बॉन्ड वाला काफी बेसिक है, क्यों? क्योंकि प्लस एम के कारण इस नाइट्रोजन का लोन पेयर यहां चला आता है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस भी नहीं करेगा, पाई बॉन्ड रेजोनेंस करेगा, और ऊपर से ये दोनों लोन पेयर इसका अपना प्लस एम लगा करके इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा देते हैं, तो काफी बेसिक होता है ग्वानिडीन। उसके बाद होता है कौन, एमिडीन।
एमिडीन कौन है? जिसमें एक कार्बन दो नाइट्रोजन से अटैच है, उसमें भी ये डबल बॉन्ड वाला नाइट्रोजन काफी बेसिक है, ठीक है। उसके बाद aliphatic amine, aliphatic amine are basic क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन है। बाकी मॉलिक्यूल में क्या हो रहा है सर, नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन पेयर सर डीलोकलाइज हो जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन sp3 है और लोन पेयर लोकलाइज्ड है, ठीक है। तो aliphatic amine, aliphatic amine are quite basic, guanidine और एमिडीन के बाद एलिफेटिक अमीन, उसके बाद इमिडाजोल। बेटा जी ये इमिडाजोल है और इमिडाजोल में ये डबल बॉन्ड वाला नाइट्रोजन काफी बेसिक होता है, ठीक है, ये चीज है। इमिडाजोल के बाद पायरिडीन आएगा, इसमें भी लोन पेयर लोकलाइज्ड है, अपनी जगह स्थिर है। उसके बाद एरोमेटिक अमीन, फिर उसके बाद हमारे पास पायरॉल, पायरॉल काफी कम बेसिक होता है। फिर हमारे पास अमाइड, पायरॉल के बाद अमाइड, और अमाइड से भी कम बेसिक कौन होगा, साइनाइड, क्योंकि साइनाइड में नाइट्रोजन sp हाइब्रिडाइज है। यहाँ पे sir nitrogen sp hybridise, sp hybridise nitrogen काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, अपना लोन पेयर नहीं देगा, ठीक है, ये चीज है। तो ये हमारे पास यहाँ पर सीन रहेगी, ठीक है। तो सबसे पहले एमिडीन, सबसे पहले ग्वानिडीन, फिर एमिडीन, फिर एलिफेटिक अमीन, फिर उसके बाद में हमारे पास इमिडाजोल, फिर पायरिडीन, फिर उसके बाद एरोमेटिक अमीन, फिर पायरॉल, एंड देन हमारे पास अमाइड, और सबसे बेकार फिर बाद में कौन आएगा हमारे पास, अमाइड एंड देन साइनाइड, ठीक है, ये चीजें। चलिए भाई, ओके फ्रेंड्स, अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बच्चों बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में बातचीत कर रहे थे कि मॉलिक्यूल में बेसिक स्ट्रेंथ कैसे कंपेयर करेंगे। भाई सबसे पहले वही एसिड की तरह क्या देखने का है अपन ने, फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, ग्वानिडीन, एमिडीन, इस पूरी पूरी सीरीज को याद रखेंगे। और अगर बच्चों मान लीजिए मॉलिक्यूल में फंक्शनल ग्रुप सेम है, if functional group is same in molecule, तो हम लोग क्या लगाएँगे, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट, ठीक है। अगर मॉलिक्यूल में बच्चों फंक्शनल ग्रुप सेम है तो क्या लगाएँगे, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। अब इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट का सीन क्या है बच्चों, देखिए कुछ चीजें आपको ध्यान रखना है। बेसिक स्ट्रेंथ कंपैरिजन में कुछ चीजों को आपने ध्यान रखना है। क्या, if lone pair of nitrogen, if lone pair of nitrogen is delocalized, if lone pair of nitrogen is delocalized, बच्चों बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, बेसिक स्ट्रेंथ हमारी कम हो जाती है। अगर लोन पेयर नाइट्रोजन का डीलोकलाइज हो जाएगा तो उससे भाई बेसिक स्ट्रेंथ हमारी कम हो जाएगी। क्यों भाई, क्यों, क्यों भाई, बेसिक स्ट्रेंथ विल डिक्रीज? क्योंकि बच्चों देखिए बेस वो होता है जो दो कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। सबसे पहले उसके पास देने के लिए इलेक्ट्रॉन है H प्लस को, बेस वो है जो एसिड से रिएक्ट करे, एसिड के H प्लस से रिएक्ट करे। H प्लस क्यों रिएक्ट करेगा, जब उसे इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो बेस के पास पहली बात इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, लोन पेयर होना चाहिए, और उससे भी बड़ी चीज लोन पेयर देने की नियत होनी चाहिए।
जैसे पानी के पास दो लोन पेयर है बट वो इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, इलेक्ट्रॉन नहीं देता है, तो वो कम बेसिक होता है। तो बंदे के पास इलेक्ट्रॉन हो और इलेक्ट्रॉन देने की काबिलियत हो तो बंदा बेसिक होता है, ठीक है ये चीज। तो अगर बंदे का इलेक्ट्रॉन कम हो जाएगा, डीलोकलाइज हो जाएगा, तो बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, ठीक है, ये चीज हमारी होगी बेसिक स्ट्रेंथ। अगली चीज बच्चों याद रखिएगा, sp3 नाइट्रोजन ज्यादा बेसिक होगा sp2 नाइट्रोजन से और sp2 नाइट्रोजन ज्यादा बेसिक होगा sp से। देखो इलेक्ट्रोनिगेटिव अगर ज्यादा होगा तो बंदा इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, अगर बंदा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा तो बंदा इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, ठीक है ये चीज। और तीसरी चीज ए निगेटिव बी पॉजिटिव, मतलब बेसिक स्ट्रेंथ मॉलिक्यूल की, basic strength of molecule increase by plus I and plus M effect. बच्चों प्लस आई और प्लस एम इफेक्ट से बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ती है मॉलिक्यूल की, ठीक है भाई, ये चीजों को ध्यान रखना। अच्छा ठीक है, यहां पर एक केस के लिए आप बेटा तैयार रहना। कौन सा केस सर? एक केस के लिए तैयार रहना। अगर हमको एनायन मिलता है, अगर हमको दोस्तों basic strength of anion compare करना है, if we have to compare basic strength of anion, तो दोस्तों याद रखना बेसिक स्ट्रेंथ ऑफ एनायन में आपको हमेशा एक कंसेप्ट लगाना है क्या, कि अगर आपके पास दो एनायन है, ए माइनस और बी माइनस, तो इनका बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने के लिए आपको बच्चों पहले इनके कंजुगेट एसिड को देखना पड़ेगा। आप इनमें H प्लस जोड़ दो, इनका कंजुगेट एसिड देख लो और आयनिक इक्विलिब्रियम का रूल लगा दो। जो ज्यादा एसिडिक होगा, जो ज्यादा एसिडिक होगा उसका कंजुगेट बेस कम बेसिक होगा। Strong acids have weak conjugate base, इस चीज को ध्यान रखना। और बहुत सीधा सा बंदा है, जो ज्यादा एसिडिक है वो बेसिक कम होगा, सीधी सी बात, यहां से भी समझ में आ जाएगा। तो आपको पहले कभी भी आयन की अगर बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करनी तो हमेशा यही फंडा लगाइए, उनके पहले कंजुगेट एसिड को देखिए और उससे काम करिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास फिनॉक्साइड आयन और अगर हमारे पास ये एसिटलाइड आयन है, इनका बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करना है, तो आप पहले इनको नहीं देखोगे, आप पहले इनके कंजुगेट एसिड को देखो। यहाँ पे हमारे पास फिनॉल और एसिटिलीन है। बच्चों फिनॉल ज्यादा एसिडिक होता है, एसिडिक स्ट्रेंथ फिनॉल की अधिक होती है। अगर एसिडिक स्ट्रेंथ फिनॉल की अधिक है तो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ कम होगी, ठीक है। इस तरीके से हमको सर प्रोसीड करना होता है बेसिक स्ट्रेंथ में। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। चलिए भाई, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल, ओके। क्या बेसिक स्ट्रेंथ में कुछ और चीज हमको देखनी है? हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज क्या? SIP effect. सर जी हमको एसआईपी इफेक्ट भी सर देखना पड़ेगा। बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने में सर हमको एसआईपी इफेक्ट भी सर देखना पड़ेगा। अब सर जी एसआईपी इफेक्ट क्या होता है, एसआईपी इफेक्ट क्या होता है, जरा इसके बारे में भी समझा दें आपको। देखो बेटा एसआईपी इफेक्ट की जब हम बातचीत करते हैं तो एसआईपी इफेक्ट से क्या मतलब होता है, steric inhibition of protonation. Steric hindrance के कारण जितने भी बच्चों ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन होते हैं, ध्यान सुनना बच्चों, कभी भी अगर एनिलीन के ऑर्थो पोजीशन पे कोई ग्रुप लग जाएगा तो वो हमेशा बच्चों बेसिक स्ट्रेंथ को कम करेगा, क्योंकि अब H plus का आना मुश्किल हो जाएगा as compare to meta and para substituted aniline. क्या होता है SIP effect? Ortho substituted aniline, कभी भी एनिलीन की अगर ऑर्थो पोजीशन पे कोई ग्रुप लग जाएगा तो हमेशा बेसिक पावर को कम करेगा, और किससे कम करेगा? वही ग्रुप जब मेटा और पैरा पे लगेगा, irrespective of electronic effect, irrespective of electronic effect, ठीक है। तो हम सी एच थ्री लगाएँगे तो ऑर्थो हमारे पास ये जो है टॉलुडीन, ये बच्चों कम बेसिक हो जाएगा। हमने अगर मान लीजिए क्लोरीन लगाया कम बेसिक हो जाएगा, एन ओ टू लगाएँगे कम बेसिक हो जाएगा, ये चीजें। तो एस आई पी इफेक्ट ये होता है। अब बच्चों एक चीज याद रखिएगा, एस आई पी इफेक्ट जो है उसको ऑर्थो इफेक्ट जितनी रिस्पेक्ट नहीं मिलती है। मतलब ऑर्थो इफेक्ट तो हर कोई पढ़ता है, हर कोई समझता है, काफी इंपॉर्टेंस होता है, बट एस आई पी इफेक्ट को उतना ज्यादा लोग नहीं पढ़ते हैं। क्यों नहीं पढ़ते? Because S I P effect has exceptions. Yes बच्चों, एस आई पी इफेक्ट का बच्चों एक्सेप्शन भी होता है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, exceptions of S I P. Sir what is the exceptions of S I P? What is the exceptions of S I P? जरा इसको भी समझ लेते हैं। देखिए बच्चों, OH एंड OR के केस में SIP is not applicable. OH और OR के केस में बच्चों एसआईपी इफेक्ट नहीं लगेगा। मतलब क्या है सर? अगर दोस्तों हमारे पास एनिलीन में, दोस्तों अगर हमारे पास एनिलीन में ortho, meta and para substituted hydroxy derivative of aniline है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है भैया बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या होता है, and it is very very important. Sir ये हमसे एग्जाम में पूछ भी सकता है, ये हमसे सर एग्जाम में पूछ भी सकता है, ठीक है। ये हम OH हमको लगाना है OH, ठीक है। ये चीज ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और यही सवाल बच्चों अगर मान लीजिए हमारे पास OR होता है तो भी हमको ध्यान रखना है कि अगर हम एनिलीन पे OR लगा देते हैं, अगर हम दोस्तों एनिलीन पे OR लगा देते हैं, अगर हम दोस्तों एनिलीन में OR लगा देते हैं तो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या होगा वो भी हमको याद रखना है। दोनों ही चीजें दोस्तों हमारे लिए जानने के लिए बहुत बहुत आवश्यक है। इन ऑर्डर को हमने याद रखना है और मैं बच्चों आपको इन ऑर्डर को याद भी करा करके जाऊँगा, ठीक है। चलिए, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। अब देखो भाई सीन क्या होता है बच्चों, देखो सीन क्या होता है, जरा सीन को समझते हैं। देखिए भाई सीन हमारे पास यहां पर यह होता है, एक मिनट जरा, जरा सा एक मिनट।
दोस्तों देखिए यहाँ पे सीन क्या होता है बच्चों, देखिए सीन यहाँ पर ही होता है। पहले तो आपको चीजों को समझना है सर यहाँ पे एसआईपी क्यों नहीं लगेगा। बच्चों OH और OR, दोस्तों OH और OR का प्लस एम इफेक्ट बहुत तगड़ा होता है। ये अपने प्लस एम इफेक्ट से बेसिक पावर को बहुत ज्यादा इनहेंस करते हैं, सबसे पहली चीज ये। और दूसरी चीज बच्चों क्या होता है कि यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग का भी इफेक्ट होता है। इन दोनों ही कारणों से क्या होता है, हम पाते हैं कि ऑर्थो वाला बंदा बहुत कम बेसिक नहीं होता बल्कि अच्छा खासा बेसिक होता है। अब कौन अच्छा खासा बेसिक होगा, ऑर्डर क्या होगा जरा समझो। देखो बेटा सबसे पहले समझो, यहां पर OH का प्लस एम इफेक्ट लग रहा है NH2 पे, हाँ बेसिक पावर बढ़ेगी। यहां पर भी OH का प्लस एम लग रहा है, बेसिक पावर बढ़ेगी। बट यहां पर मेटा पोजीशन पे OH क्या लगाएगा, सिर्फ माइनस आई इफेक्ट। तो मेटा वाला बच्चों सबसे कम बेसिक होगा, ये चीज समझो। मेटा वाला बच्चों सबसे कम बेसिक होगा, सब, सबसे मेटा समझो। और बच्चों पैरा वाला सबसे ज्यादा बेसिक होगा, ये भी समझिए, क्योंकि पैरा वाले पे प्लस एम लग रहा है, पैरा वाले पे स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है, एसआईपी नहीं है, तो पैरा वाले के पास सब कुछ अच्छी चीजें हैं जिसके कारण बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगा। और यही चीज बच्चों यहां पर भी होगा, OR वाले में भी यही चीज होगी। भाई साहब पैरा वाला सबसे ज्यादा बेसिक होगा और मेटा वाला सबसे कम बेसिक होगा। पैरा वाला सबसे ज्यादा बेसिक होगा, मेटा वाला सबसे कम बेसिक होगा। मेटा वाले में माइनस आई लग रहा है और पैरा वाले में प्लस एम लग रहा है। प्लस एम के कारण ये बेसिक पावर को बढ़ा रहा है। और यहां पे दोस्तों अगर हम OR के केस में बात करें, अगर हम OR के केस में बात करें तो माइनस आई से बच्चों बेसिक पावर को कम कर रहा है। ठीक है, ये दो बातें हमने पहले समझ ली। अब दोस्तों बात आती है कि एनिलीन और ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड में कौन ज्यादा हमारा ज्यादा एसिडिक, कौन ज्यादा बेसिक होगा, ये चीज याद रखना। अब इसके लिए बेटा याद रखो, we have to learn this data. हमने बेटा इनके पीकेबी के वैल्यू को देख करके हमने कुछ ऑर्डर को हमने रटा हुआ है। अब कैसे मैंने रटा है बच्चों, कैसे मैंने रटा है वो चीज मैं आपको बताऊंगा। देखो बेटा यहां पर OH, OH, O से शुरू होता है, OH, O से शुरू होता है, OH, O से शुरू होता है, तो ऑर्थो वाला सर, ऑर्थो वाला ज्यादा पहले आएगा एज कंपेयर टू एनिलीन की तुलना में। OH का O से तुमको याद रखना है सर, सेकेंड नंबर पे ऑर्थो होगा और बाद में एनिलीन होगा। ठीक है, ये हम लोग याद रखेंगे। दूसरा बच्चों यहां पे क्या याद रखेंगे सर, OR में अगर CH3 होता है, OR में अगर CH3 होता है, OR में अगर CH3 होता है तो इसका नाम क्या होता है सर, एनिसिडीन। एनिसिडीन। OR में बेटा CH3 होता है सर एनिसिडीन, ठीक है, एनिसिडीन। और बेटा एनिसिडीन, ये सब के सब बेटा एनिसिडीन डेरिवेटिव हैं, they all are anisidine derivative हैं। ठीक है बेटा, एनिसिडीन के केस में बच्चों, दोस्तों एनिसिडीन के केस में क्या होता है कि हम लोग ये पाते हैं सर ए से एनिसिडीन, तो यहां पर बच्चों एनिलीन, एनिलीन मतलब कि पहला वाला, ज्यादा होगा एज कंपेयर टू ऑर्थो वाले के तुलना में, ठीक है। तो एनिसिडीन वाले में ए से एनिसिडीन तो एनी एनिलीन ज्यादा बेसिक है ऑर्थो वाले से, और OH वाले में ओ, ओ के कारण ऑर्थो वाला ज्यादा बेसिक है एनिलीन के द्वारा। तो इस तरीके से समहाउ हमने कुछ जुगाड़ पानी लगाने का है, इस तरह से बच्चों समहाउ हमने कुछ जुगाड़ पानी लगाने का और ये ऑर्डर हमको रटने का है, and that is very very important. और जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चों, जेई का एग्जाम जो काफी कंसेप्चुअल एग्जाम होता है, वहां पर याद रखना OH और OR में आपने एसआईपी नहीं लगाना है, बाकी सभी ग्रुप पे एसआईपी लगाओ। और एसआईपी में क्या होगा सर, ऑर्थो वाला कम बेसिक होगा as compare to meta para aniline से, इररिस्पेक्टिव ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट, ठीक है। ये बात चीजें आप लोगों को याद रखनी है। तो इस तरीके से बच्चों हमने सारे इफेक्ट्स को पढ़ लिया है, और जब हमने सारे इफेक्ट्स को पढ़ लिया है तो मेरे प्यारे बच्चों चीजें तब तक कंप्लीट नहीं होती जब तक हम लोग सवाल ना कर लें। तो मेरे पास बच्चों कुछ बहुत ही प्यारा उम्दे क्वालिटी के सवाल है, जल्दी जल्दी बच्चों हाई स्पीड के साथ चलिए इनको करते हैं और समझते हैं सर क्या फंडा होगा यहाँ पे। चलिए भाई, तो सब लोग हम और आप लोग प्यार से समझते हैं, in which of the following compound lone pair of nitrogen is localised. Localised मतलब अपनी स्थिर पे है, यहां पर तो डीलोकलाइजेशन होगा, यहां पर सर डीलोकलाइज्ड है, लोन पेयर डीलोकलाइज होगा। यहां पर बच्चों हम क्या देख रहे हैं सर, ऑर्थो पोजीशन पे बहुत बड़े बड़े ग्रुप है तो एसआईआर लग जाएगा, एसआईआर इफेक्ट लगेगा, ये ग्रुप रोटेट कर जाएगा और इस कारण से यहां पे रेजोनेंस नहीं लगेगा, और रेजोनेंस नहीं लगेगा तो बच्चों ये नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज्ड होगा। यहां पर तो सर लोकलाइज्ड होगा 100%, ठीक है। और यहां पर भी बच्चों ये डीलोकलाइज नहीं हो पाएगा, यहां पर भी सर एसआईआर लग जाएगा और एसआईआर के कारण यहां पर भी नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज्ड होगा। यस सर, यहां पर भी लोकलाइज्ड होगा। और यहां पर क्या एसआईआर लगेगा? आंसर है नहीं बच्चों, इस मॉलिक्यूल में एसआईआर नहीं लगेगा क्योंकि सर सीएन हमारा लीनियर होता है, सीनियर लीनियर होता है, यहां पे एसआईआर नहीं हो, यहां पे नाइट्रोजन का लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है। ये चीज है। तो हमसे सवाल वाला पूछ रहा है सर किस वाले केस में नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज्ड होगा, रेजोनेंस नहीं करेगा, तो सर यहां पर हम लोग आंसर करेंगे सर बी एंड सी, ठीक है भाई, बी और सी में ऐसा होगा। बढ़िया। Which of the following molecule have all the effect respectively inductive, mesomeric, hyperconjugation, सब कुछ लग रहा है। सो देखो यहां पे क्लोरीन का सर बेटा माइनस आई इफेक्ट लग रहा है, यहां पर बच्चों हमारा सी एच थ्री जो है वो प्लस आई और प्लस एच हाइपर कंजुगेशन करेगा पाई बॉन्ड के साथ। एल्कीन हाइपर कंजुगेशन में पार्टिसिपेट करते हैं बट रेजोनेंस यहां पर नहीं है। यहां पर बच्चों क्या है, ये कार्बोनिल ग्रुप, ये कीटोन ग्रुप इस पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस कर रहा है, माइनस आई लगा रहा है और माइनस एम भी लगा रहा है, और साथ साथ यहां पर ये पाई बॉन्ड सी एच थ्री के साथ हाइपर कंजुगेशन भी करेगा। तो यहां पर मुझे लग रहा है बच्चों सारे electronic effect, inductive, resonance, hyper conjugation, mesomeric, सारे इफेक्ट बच्चों यहां पर एप्लीकेबल है। तो सी हमको यहां पर बेटा जी आंसर लगता है, यहां पर बेटा सारे इफेक्ट लग रहे हैं।
यहाँ पे ओनली रेजोनेंस लग रहा है तो ये नहीं होगा। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा सर? सी होगा। सी में सर सारे इफेक्ट लग पा रहे हैं इस मॉलिक्यूल में, पाई बॉन्ड के साथ resonance, minus M effect, minus I और सी एच थ्री और पाई बॉन्ड में हाइपर कंजुगेशन। बढ़िया बच्चों, अगले सवाल में आते हैं। Which nitrogen in the given compound is most basic? बच्चों इस कंपाउंड में कौन सा नाइट्रोजन सबसे ज्यादा बेसिक है? देखिए वो नाइट्रोजन जो H plus के लिए अपना लोन पेयर देने को तैयार है, वो नाइट्रोजन जो H plus को अपना इलेक्ट्रॉन देगा वो ज्यादा बेसिक होता है। इसका लोन पेयर डीलोकलाइज है और बच्चों ये तो पायरॉल है, बहुत ही कम बेसिक होगा, इसकी तो कोई बात ही नहीं पैदा होती है। सर ये नाइट्रोजन बेसिक लग रहा है, ये नाइट्रोजन भी हमको बेसिक लग रहा है, दोनों ही नाइट्रोजन हमको सर काफी बेसिक लग रहे हैं। आ, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को क्या कुछ दिख पा रहा है? यहाँ पे सर हम दो कार्बन की दूरी पर हैं इससे, यहाँ पर भी हम दो कार्बन की दूरी पर हैं इससे, यहाँ पर थोड़ी सी पाई वाई बॉन्ड है, यहाँ पर भी सब कुछ है, यहाँ पे बड़े ग्रुप लगे हुए हैं। दोस्तों बड़े ग्रुप के कारण ज्यादा प्लस आई इफेक्ट है, अधिक प्लस आई इफेक्ट है, और अधिक प्लस आई इफेक्ट के कारण हमको इनमें से अगर सबसे ज्यादा बेसिक नाइट्रोजन चूज करना है तो बच्चों सेकंड और थर्ड दोनों ही नाइट्रोजन काफी ज्यादा बेसिक है, लेकिन हम लोग बच्चों थर्ड वाले को ज्यादा चूज करेंगे क्योंकि वहां पे सर प्लस आई इफेक्ट अधिक लग रहा है। ये सारी चीजें हम लोग गैसियस मीडियम में कर रहे हैं क्योंकि सवाल में जब तक सॉल्वेंट ना बोला जाए तब तक हम एक्वस मीडियम नहीं लेंगे। तो हमको यहाँ पे सर थर्ड वाला नाइट्रोजन सबसे ज्यादा बेसिक लग रहा है, हालांकि सेकंड भी काफी बेसिक है बट थर्ड में क्योंकि बड़े एल्काइल ग्रुप है तो प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा। ठीक है, यहाँ पे सर हाइपर कंजुगेशन नहीं लगेगा क्योंकि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, वो sp3 हाइब्रिडाइज है, तो यहाँ पे सर पी ऑर्बिटल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सर प्लस आई के कारण काम करेंगे और ये हमारा यहाँ पर लॉजिक होगा। बढ़िया सर, यहां पर आते हैं। Among the following the total number of compound soluble in aqueous NaOH। देखिए भाई एक्वस NaOH में कौन सॉल्युबल होता है? देखो NaOH बेस है, अगर हमारे पास कोई मॉलिक्यूल ऐसा है जो एसिडिक है, अगर हमारे पास कोई एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो एसिडिक है तो एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट बनाएंगे और सॉल्ट बना करके उसमें सॉल्युबल हो जाएंगे। तो वो सारे molecule, all molecules, all molecules which are more acidic, which are equal or more acidic than phenol, which are equal or more acidic than phenol. बच्चों वो सारे मॉलिक्यूल जो फिनॉल के जितने या फिनॉल से ज्यादा एसिडिक है वो बच्चों NaOH में सॉल्युबल हो जाते हैं। तो ये नहीं सर बेस है, बेस के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, ये सॉल्युबल होगा। ये सर फिनॉल नहीं, ये एलिफेटिक अल्कोहल है, OH डायरेक्टली बेंजीन रिंग से नहीं अटैच है, नहीं सॉल्ट बनाएगा, फिनॉल सॉल्युबल होता है, नाइट्रोबेंजीन संभव ही नहीं है। यहाँ पे COH है, सॉल्ट बनाएगा, 100% बनाएगा। यहाँ पे सर ये हाइड्रोकार्बन है, एसिडिक नहीं है, और ये COH है, सॉल्ट बनाएगा। तो कौन कौन से कंपाउंड सर NaOH में सॉल्युबल होंगे? आंसर हो जाएगा 2, 4, 6 एंड 8। 2 4 6 8, 2 4 six and then eight, yes two four six eight. Sir चार मॉलिक्यूल हैं जो हमारे बच्चों एनओएच में सॉल्युबल होंगे, ठीक है सर। बहुत अच्छी बात सर, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। चलिए sir great. Which of the following compounds are aromatic, हमसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन से कंपाउंड सर एरोमेटिक हैं, ठीक है। तो ये हमारा पायरॉल है, रटा हुआ है सर, एरोमेटिक होता है। ये इमिडाजोल है सर, रटा हुआ है सर, एरोमेटिक होता है। ये फ्यूरान है सर, रटा हुआ है, एरोमेटिक होता है। थायोपीन है सर, रटा हुआ है, एरोमेटिक होता है। सर ये हमारा मॉलिक्यूल भी एरोमेटिक होगा, छह इलेक्ट्रॉन है। इसमें हमारे पास अगर हम ध्यान दें तो कार्बोकेटाइन के पास पी ऑर्बिटल है और छह इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हो जाएँगे, दो लोन पेयर ऑक्सीजन के, एक पाई बॉन्ड, एरोमेटिक होगा। ये भी हमने अभी अभी किया था थोड़ी देर पहले, एरोमेटिक होगा, ठीक है। यहाँ पर ये आठ इलेक्ट्रॉन है सर, एंटी एरोमेटिक है, ये बंदा सर एंटी एरोमेटिक होगा। रेजोनेंस में सर रिंग के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन है, एंटी एरोमेटिक है। यहाँ पर भी सर आठ इलेक्ट्रॉन है, एंटी एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक होगा। यहाँ पे अगर हम ध्यान देंगे सर, बाहर वाली रिंग पे बात करेंगे सर, दस इलेक्ट्रॉन है, एरोमेटिक होगा, एरोमेटिक होगा। यहाँ पे पाई बॉन्ड को पोलराइज करेंगे, अगर कभी भी इस तरह से पाई बॉन्ड होगा, पाई बॉन्ड पोलराइज करेंगे और पाई बॉन्ड पोलराइज करने पे ये बंदा एंटी एरोमेटिक होगा, ठीक है। यहाँ पर ये, ये बेंजीन नहीं है, आराम से सर एरोमेटिक होगा। तो कौन कौन से बंदे सर यहाँ पर एरोमेटिक है, बात करते हैं सर, वन है एरोमेटिक, टू है एरोमेटिक, थ्री है एरोमेटिक, फोर है एरोमेटिक, फाइव भी है एरोमेटिक, ठीक है, सिक्स भी हमारा एरोमेटिक है, सेवन भी हमारा एरोमेटिक है, एट एंटी एरोमेटिक है, नाइन एंटी एरोमेटिक है, टेन एरोमेटिक है, ठीक है, और इलेवन एंटी एरोमेटिक है, चार इलेक्ट्रॉन है और ट्वेल्व भी एरोमेटिक है। तो ये हमारे बंदे हैं। कौन कौन इसमें आ जाएगा sir, one two three four five six seven ten and twelve. तो answer number C looking great, nice, wonderful, ठीक है, ये चीज है। चलिए सर थोड़ा हाई स्पीड में काम करेंगे क्योंकि ये सारी की सारी जो माइंड मैप की सीरीज है सर, ये टाइम टाइम सेवियर सीरीज है, तो इसमें बहुत ज्यादा हम लोग आपके साथ समय नहीं आपका खाना की कोशिश करेंगे। ये चीज rate of the reaction of acetyl chloride AlCl3 which is of the following. बच्चों देखो ये एसिटिल क्लोराइड वाली रिएक्शन अगर हम ध्यान दें कोई और नहीं बल्कि फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन है सर, ये फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन है। और बेटा फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन एक तरह की ऐसी रिएक्शन है, ऐसी रिएक्शन कब तेज होती है जब बेंजीन रिंग के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होती है। अगर बच्चों मॉलिक्यूल में बेंजीन रिंग के ऊपर सर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है तो वहाँ पर ऐसी रिएक्शन तेज होगी, तेज तरार होगी, झमाझम होगी। तो सर यहाँ पे अगर हम बातचीत करते हैं इस बेंजीन रिंग, इस बेंजीन रिंग और इस बेंजीन रिंग में क्या क्या लग रहा है, यहाँ पर पोलर पाई बॉन्ड अटैच है, माइनस आई माइनस एम लगेगा।
माइनस आई माइनस एम लगेगा और इससे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, रेट स्लो होगा। यहाँ पर हेलोजन है, माइनस आई इफेक्ट डोमिनेट करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, ठीक है। यहाँ पर सर ओ सी एच थ्री है, प्लस एम इफेक्ट लगेगा और प्लस एम इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी। तो यहाँ पर कहाँ पर एसई रिएक्शन तेज होगा? Sir rate of SE reaction, sir rate of SE reaction is directly proportional to electron density over benzene ring. जितना ज्यादा बेंजीन रिंग हमारी इलेक्ट्रॉन रिच होगी उतना ज्यादा वहाँ पे एसई रिएक्शन होगी। सर थर्ड में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, फिर सेकंड में है, और सर फर्स्ट वाले में तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई है माइनस एम इफेक्ट के कारण। तो three two one, three two one, three two one is the correct answer sir, answer number A. बढ़िया है बच्चों। The relative yield of the following product in the nitration reaction of butyl benzene. बच्चों ये सवाल ऐसा सवाल है जो बच्चों को समझ में ही नहीं आता है। आई कैन श्योरली से कि ये बच्चा अगर बच्चों ये सवाल आया तो हमारे आधे बच्चे जो हैं वो सीधे सीधे में ऐसी रिएक्शन का ऑर्डर लेकर के चले आएँगे, ये हमको पता है। बच्चों एग्जाम में थोड़ा सा सब्र करिए, थोड़ा सा धीरे चलिए, सवाल को पढ़िए। आईआईटी थोड़ा सा नए सवाल देने के लिए जाना जाता है। जो सवाल आईआईटी में आते हैं बच्चों वो दूसरी किताबों किताबों में बच्चों यूज किए जाते हैं, उनसे लोग इंस्पायर होकर के सवाल बनाते हैं। तो क्या बोल रहा है बच्चों, ये बोल रहा है कि अगर हमारे पास टर्शरी ब्यूटाइल बेंजीन है, अगर हमारे पास टर्शरी ब्यूटाइल बेंजीन है और इसमें अगर हम नाइट्रेशन करने जा रहे हैं, कौन H N O three H two S O four डाल रहे हैं, कौन के H N O three कौन के H two S O four डाल रहे हैं, तो हमको ये जो प्रोडक्ट है ऑर्थोमेटा प्रोडक्ट प्रोडक्ट है, इनकी यील्ड क्या मिलेगी। देखिए बच्चों, alkyl groups are, alkyl groups are activating, alkyl group बच्चों एक्टिवेटिंग होते हैं एंड ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग होते हैं। एल्काइल ग्रुप का एक्टिवेटिंग इफेक्ट होता है, ऑर्थोपैरा होता है। मेजर प्रोडक्ट उनमें ऑर्थो वाला होता है क्योंकि ऑर्थो पोजीशन पे प्लस आई इफेक्ट अधिक होता है, तो प्लस आई इफेक्ट के कारण ऑर्थो पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होती है। लेकिन टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है कि जिसकी Chemistry में सर स्टेरिक हिंड्रेंस का बहुत योगदान है, तो इसके बल्कि ग्रुप होने के कारण, बल्कि इफेक्ट होने के कारण यहाँ पे ऑर्थो वाला मेजर नहीं बल्कि पैरा वाला मेजर होगा। तो सर सबसे ज्यादा तो सर मेजर सर पैरा वाला होगा, सबसे अधिक यील्ड हमको सर पैरा वाले की मिलेगी। तो नंबर वन पे ये होगा, नंबर टू पे ये होगा, और इसके सर मेटा प्रोडक्ट के बनने के चांसेस कम होंगे क्योंकि टर्शरी ब्यूटाइल ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग है। ठीक है, तो यहाँ पे sir reactivity order three one two होगा, सर थ्री वन टू होगा, थ्री वन टू होगा, ठीक है, थ्री वन टू यहाँ पर ऑर्डर होगा। कुछ बच्चे कहेंगे सर यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन तो लग नहीं रहा है, सर यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन तो लग नहीं रहा है, तो क्यों आपने सर ऑर्थो पैरा किया, मेटा वाले को क्यों नहीं बनाया? इंडक्टिव इफेक्ट तो सर और पहला पैरा वाला मतलब इंडक्टिव इफेक्ट के हिसाब से देखें तो सर मेटा पे इंडक्टिव इफेक्ट पैरा से अधिक लगेगा।
बच्चों एक्चुअली में होता क्या है कि अगर आप इलेक्ट्रोफाइल को ऑर्थो पैरा पे अटैक कराओगे तो जो कार्बोकेटाइन बनेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा, और वहीं बच्चों अगर आप इलेक्ट्रोफाइल को मेटा पे अटैक कराओगे तो जो कार्बोकेटाइन बनेगा वो कम स्टेबल होगा। तो based on the stability of carbocation, sir ये रूल हमारा है, हम इसको बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि alkyl groups are ortho para directing. इसको आप एकदम आँख मूंद करके फॉलो करिए, ठीक है साहब। तो ये यहाँ पे ऑर्डर हो जाएगा। चलिए साहब, the relative rate of the isopropyl chloride and AlCl3 with each. भाई फ्रेडल क्राफ्ट एल्काइलेशन करा रहे हैं, पूछ रहे हैं कहां पे ऐसी रिएक्शन तेज होगी। सर सीधे सीधे सर फिनॉल में OH का प्लस एम इफेक्ट है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा देगा, क्लोरीन का माइनस आई इफेक्ट है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घटाएगा, NO2 तो sir minus I minus M से वाट लगा देगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एकदम गिर जाएगी, तो शेयर मार्केट एकदम ही गिर जाएगा, ठीक है। तो two one three, two one three यहाँ पे ऑर्डर होगा, ऐसी रिएक्शन का 213 ऑर्डर होगा सर, ऐसी रिएक्शन का। बढ़िया sir, okay. The relative rate of reaction with aqueous silver nitrate, इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल सिल्वर नाइट्रेट के साथ जल्दी रिएक्ट करेगा? देखो बेटा सिल्वर का एक ही फंडा है, सिल्वर का सिर्फ एक ही सपना है कि कोई अच्छा सा हेलोजन मिल जाए तो उसके साथ शादी कर लें। सिल्वर आयन कहीं से भी किसी भी तरीके से सामदान दंडभेद लगा करके हेलोजन को खींचना चाहता है। अब वो कितनी आसानी से इस कार्य में सफल होता है उसी हिसाब से रेट हमारा डिपेंड करता है। यहां से अगर हमने Cl minus को उड़ा दिया तो ये कार्बोकेटाइन बनेगा, अनस्टेबल है। यहां से Cl minus को उड़ाया ये कार्बोकेटाइन बनेगा, स्टेबल है रेजोनेंस से। और यहां से अगर Cl minus को उड़ाया ये कार्बोकेटाइन बनेगा, रेजोनेंस से भी स्टेबल है और CH3 के हाइपर कंजुगेशन से भी स्टेबल है। तो बेसिकली तुमने करना क्या है बच्चों, बेसिकली तुमने यहां से बच्चों Cl को उड़ा करके जो कार्बोकेटाइन बनेगा उसकी स्टेबिलिटी देखनी है। जितना स्टेबल बच्चों कार्बोकेटाइन है उतना बढ़िया ये रिएक्शन होगी। तो सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन हमको कहां मिल रहा है सर? सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन 3 में है, उसके बाद 2 में है, और 1 में तो कार्बोकेटाइन बहुत अनस्टेबल है क्योंकि ये कार्बोकेटाइन sp हाइब्रिडाइज है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज इज अनस्टेबल, और यहां पर रेजोनेंस भी नहीं है। पॉजिटिव चार्ज के बगल में अगर पाई बॉन्ड होता है रेजोनेंस होता है, पॉजिटिव चार्ज के ऊपर पाई पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज के ऊपर पाई बॉन्ड अनस्टेबल होता है, ठीक है, ये चीज। तो three to one, three to one ये इनमें बेटा सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्शन का रेट होगा, ठीक है। The percentage of para product produced in the reaction with bromination, कहां पे पैरा प्रोडक्ट अधिक मिलेगा सर? थर्ड में सबसे ज्यादा पैरा प्रोडक्ट मिलेगा, फिर फर्स्ट में मिलेगा एंड देन NO2 में मिलेगा, ठीक है। तो third, first and then second. Tertiary butyl का बल्कि ग्रुप पैरा प्रोडक्ट को सर अधिक बनवाता है, ये चीजें।
बढ़िया sir, okay. Among the following carbocation the most stable carbocation, बच्चों हमने रट लिया है सर, थ्री मेंबर्ड रिंग के बगल में प्लस चार्ज बहुत ही ज्यादा स्टेबल होता है। Dancing resonance, arrange the stability of the given carbocation in decreasing order, ठीक है। अब ये देखो सवाल आ गया, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी ऑर्डर कंपेयर करना है। देखो इन कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी ऑर्डर कंपेयर करते समय सबसे पहले जो चीज कॉमन है उसको पहले अलग कर लो। Sir this part is common in all the molecules, ये हिस्सा हर जगह कॉमन है। अगर ये हिस्सा हर जगह कॉमन है तो हमने इसके इफेक्ट को नहीं देखना है, बल्कि क्या देखना है, जो नॉन कॉमन है उसका असर देखेंगे। जैसे यहाँ पे क्लोरीन के ऊपर क्या लग रहा है सर, सर यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे कार्बोकेटाइन के ऊपर क्लोरीन क्या लगा रहा है सर, माइनस आई और प्लस एम। हैलोजन में माइनस आई डोमिनेट करता है, माइनस आई कार्बोकेटाइन के लिए अच्छा है बुरा है, ए नेगेटिव सी पॉजिटिव, कार्बोकेटाइन को प्लस आई पसंद है तो माइनस आई स्टेबिलिटी कम करेगा, प्लस एम थोड़ा सा बढ़ाएगा, ठीक है। N H two sir minus I plus M, minus I से स्टेबिलिटी कम होगी, प्लस एम से बढ़ेगी। O H minus I plus M, minus I से कम होगी और प्लस एम से बढ़ेगी। याद रखना बच्चों एन एच टू का प्लस एम अधिक होता है ओ एच से, एन एच टू का प्लस एम ओ एच से अधिक होता है, N H two O H O R. और ओ सी एच थ्री का भी minus I plus M, minus I से घटेगी और प्लस एम से बढ़ेगी थोड़ी सी, ठीक है। तो इनमें अगर स्टेबिलिटी ऑर्डर देखें सबसे ज्यादा थ्री, फिर टू, फिर वन और सबसे वाहियात होगा फोर। तो three two one four, three two one four, three two one four, three two one four, option number A, option number A पे हमारा दिल आ गया है। बढ़िया, ओके चलिए भाई बहुत अच्छी बात है। आते हैं यहाँ पे, the imidazole has PK value of seven. बच्चों इमिडाजोल हमारा जो होता है उसको प्लीज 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 बच्चों याद रखिए सर, इमिडाजोल हमारा एलिफेटिक अमीन से कम बेसिक होता है, क्योंकि एलिफेटिक अमीन का पीके अराउंड साढ़े चार होता है। तो इमिडाजोल हमारा बच्चों पीकेबी वैल्यू, पीकेबी वैल्यू, ठीक है, इमिडाजोल बच्चों एलिफेटिक अमीन से कम बेसिक होता है, ठीक है, लेकिन इमिडाजोल हमारा एरोमेटिक अमीन, हमारा पायरिडीन, इनसे बच्चों ज्यादा बेसिक होता है, ठीक है, ये याद रखना। इमिडाजोल आईआईटी वालों का बहुत बहुत पुराना बच्चों प्यार है, अभी तो रिसेंटली नहीं सवाल आ रहा, लेकिन पहले बहुत आता था, मतलब नाइंटीज के दौर में इमिडाजोल उनको बहुत पसंद था, ठीक है, और नाइंटीज वाले सवालों को रिपीट होते हुए हम बहुत देखते हैं। तो इमिडाजोल हमने आपको बेसिक स्ट्रेंथ की सीरीज में लिखाया हुआ है, आप नोट्स में जाकर के देख सकते हो। इमिडाजोल हमारा एलिफेटिक अमीन से कम बेसिक है, लेकिन एरोमेटिक अमीन पायरिडीन इनसे ज्यादा बेसिक होता है, ठीक है, ये चीज याद रखना। और इमिडाजोल में भी कौन सा नाइट्रोजन बेसिक होता है, ये वाला, क्योंकि इस नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज्ड है, रेजोनेंस में भाग नहीं कर रहा है, लोकलाइज्ड है, ठीक है, ये लोन पेयर तो डीलोकलाइज्ड है। तो N three will be more basic, N three more basic है, एन थ्री पे पहले एच प्लस आएगा क्योंकि उसका लोन पेयर लोकलाइज्ड है। रीजन बच्चों एस पी टू हाइब्रिडाइज नहीं, लोन पेयर इज लोकलाइज्ड, Not involve in resonance ये होना चाहिए, बट कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री को हम चूज करेंगे, कोई और आंसर नहीं है। The total number of alpha hydrogen in this molecule, sir हमसे इस मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन पूछ रहा है। देखिए अल्फा हाइड्रोजन के लिए क्या बताया था, गोला बनाने का तरीका बताया था, जहाँ कहीं भी पी ऑर्बिटल उसको गोले में अंदर डाल दो। सर यहाँ पर बेंजीन रिंग के अंदर पूरी पी ऑर्बिटल है तो उसको गोला कर दिया। अब इस गोले से सटे हुए कार्बन के हाइड्रोजन, ये कार्बन दो हाइड्रोजन सी एच टू, ये कार्बन एक हाइड्रोजन सी एच, ये कार्बन एक हाइड्रोजन सी एच और ये कार्बन दो हाइड्रोजन सी एच टू। क्या कोई और कार्बन इस गोले से सटे हुए? नहीं बच्चों, ठीक है। तो कितने हो जाएँगे सर यहाँ पर छह अल्फा हाइड्रोजन होंगे, आंसर हो जाएगा छह अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है भाई। तो इस बेंजीन रिंग में टोटल छह अल्फा हाइड्रोजन है जो हाइपर कंजुगेशन में पार्टिसिपेट करेंगे। बढ़िया है बच्चों, बढ़िया है, nice. Which of the following molecule has the lowest PK value? देखिए बच्चों होता क्या है, acidic strength, acidic strength is directly proportional to K and inversely proportional to PK. Same चीज हमारा बच्चों बेसिक स्ट्रेंथ में भी होता है, basic strength directly proportional to KB and inversely proportional to PKB, ये बात याद रखना। अब हमसे सवाल पूछा जा रहा है सर इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल सर ज्यादा इसका लोएस्ट पीके होगा, किसका पीके कम होगा, जिसका पीके कम है वो एसिडिक ज्यादा होगा, तो कौन इनमें सबसे ज्यादा एसिडिक है ये पूछ रहा है। सबसे पहली बात, कोई भी बहुत अच्छा एसिड नहीं है क्योंकि सब में कोई एसिडिक फंक्शनल ग्रुप नहीं, सब में हाइड्रोकार्बन है, कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है, कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ज्यादा एसिडिक नहीं होता है। अब ऐसे में हम कैसे देखें कौन ज्यादा एसिडिक है, तो ऐसे में आप ये काम करो कि जिस केस में बच्चों, जिस केस में बच्चों H plus निकलने के बाद बनने वाला कार्बनाइन स्टेबल है तो वहाँ से H plus निकलना इजी होगा। बच्चों अगर ये कार्बनाइन स्टेबल है तो H plus का निकलना इजी होगा, यही तो हमें चाहिए। कौन मॉलिक्यूल कितनी आसानी से H plus निकाल सकता है सर, यही तो हम लोग देख रहे हैं। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर H plus निकलने के बाद बनने वाला कार्बन काफी स्टेबल होगा सर, तीन तीन बेंजीन रिंग के ऊपर डीलोकलाइज होगा, अच्छी बात है। यहाँ पर सर दो बेंजीन रिंग में डीलोकलाइज होगा। अब बच्चों यहाँ पे जरा समझना, जरा इस मॉलिक्यूल पे आना दोस्तों, इस मॉलिक्यूल पे आना। देखो ये मॉलिक्यूल में क्या आपकी नजरें इस चीज को देख पा रही हैं सर, इस मॉलिक्यूल में ये पाई बॉन्ड और ये पाई बॉन्ड और यहाँ से अगर H plus निकला तो ये जो नेगेटिव चार्ज होगा, they will make this aromatic species. Can you see this cyclopentadienyl ion? क्या आप यहाँ पे साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयन को देख पा रहे हो? यस। और साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयन हमारा सबसे ज्यादा एसिडिक हाइड्रोकार्बन होता है। तो ये सब एसिडिक हैं, बट यहाँ पे साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयन है, ये बहुत एसिडिक होता है। साइक्लोपेंटाडाइन H plus निकलने के बाद एरोमेटिक हो जाता है, तो ये काफी एसिडिक होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बच्चों क्या हो रहा है, इस H plus के निकलने के बाद यहाँ पे दोस्तों क्या हो रहा है, इस H plus के निकलने के बाद यहाँ पर तीन तीन एरोमेटिक रिंग बनेंगी। देखो ये पाई बॉन्ड के साथ ये एरोमेटिक रिंग, और इसी तरीके से इस पाई बॉन्ड के साथ ये एरोमेटिक रिंग, और इसी तरीके से बच्चों इस पाई बॉन्ड के साथ ये एरोमेटिक रिंग। तो यहाँ पर बच्चों three new aromatic ring will form, three new aromatic ring will form, three new aromatic ring will form. ये रिंग भी एरोमेटिक होगी H प्लस निकलने के बाद, ये रिंग भी एरोमेटिक होगी H प्लस निकलने के बाद, और बच्चों H प्लस निकलने के बाद सर जी ये रिंग भी हमारी एरोमेटिक होगी। तो यहाँ पर बच्चों बीच में एक H प्लस निकलने से you will generate three new aromatic ring. तो बंदा बहुत बहुत स्टेबल है, ये बंदा चाहेगा H प्लस निकलना और यहाँ से तुरंत H प्लस निकलेगा और बंदा एरोमेटिक हो जाएगा। तो the most acidic will be D, क्योंकि H प्लस निकलने के बाद बंदा एरोमेटिक हो जा रहा है। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। चलिए साहब, okay. Which of the following, in which of the following the most stable carbocation, हमसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा कार्बोकेटायन सबसे ज्यादा स्टेबल है। देखिए पहले वाले केस में रेजोनेंस है, ठीक है, अच्छी बात है। दूसरे वाले केस में रेजोनेंस नहीं है, पाई बॉन्ड नहीं है। तीसरे वाले केस में रेजोनेंस है, अच्छी बात है। चौथे वाले केस में तो मजा है, ये प्लस चार्ज यहाँ भी डीलोकलाइज करेगा, ये प्लस चार्ज यहाँ भी डीलोकलाइज, और सबसे बड़ी बात डीलोकलाइज करने के बाद ये ओ के लोन पेयर के बगल में आ जाएगा। सर सबसे उम्दा तो यही है, यहाँ पर अच्छा खासा रेजोनेंस है, दोनों तरफ पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस है, और रेजोनेंस करने के बाद लोन पेयर के बगल में पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। It's a very very good thing. तो सबसे ज्यादा स्टेबल बच्चों डी हो जाएगा, ठीक है, ये चीज। Some pair of ions are given in which pair the first ion is more stable than the second. कहां पे बच्चों पहला वाला कार्बोकेटायन दूसरे से स्टेबल है? सर इस वाले में तो हमको तुरंत नजरें देखेंगी, सर लोन पेयर के बगल में कार्बोकेटायन स्टेबल होता है, स्टेबल होता है, रटाया हुआ है, अब गलती नहीं होनी चाहिए, ये ज्यादा स्टेबल है। यहाँ पे सर रेजोनेंस नहीं है, यहाँ पे रेजोनेंस नहीं, यहाँ पर भी नहीं है। तो अगर रेजोनेंस नहीं तो बेटा ये डबल बॉन्ड का माइनस आई इफेक्ट इसको अनस्टेबल करेगा, this one is more stable, ठीक है भाई, ये वाला ज्यादा स्टेबल है। यहाँ पर रेजोनेंस है तो ये वाला कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल होगा इससे, ठीक है। और यहाँ पर बच्चों फिर वही चीज, कार्बोकेटायन के बगल में लोन पेयर, तो ये ज्यादा स्टेबल होगा। तो हमसे क्या बोला है, some in which case the first ion is more stable than the second one, the answer is B. बच्चों यहाँ पर बी वाले केस में पहला वाला कार्बोकेटायन दूसरे वाले से ज्यादा स्टेबल है। बहुत अच्छी बात, ठीक है। चलिए यही सवाल हम लोगों ने दिया हुआ था, रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं। चलिए साहब, rank the following compound in increasing acidic strength. हमें इन कंपाउंड के एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखना है। सभी में फिनॉल है, फिनॉल के ऊपर क्या इफेक्ट लग रहा है बच्चों? ये तो पिक्रिक एसिड है सर, पिक्रिक एसिड तो माशाअल्लाह बहुत एसिडिक होता है, तीन तीन एनओ टू का minus I minus M acidic power को बढ़ा देता है। यहाँ पर तीन सी एच थ्री है, सी एच थ्री है सर, सी एच थ्री का प्लस आई हाइपर कंजुगेशन होता है, एसिडिक पावर घटाएगा, वन ज्यादा एसिडिक होगा टू से, तो यहाँ पे minus I effect acidic power को बढ़ाएगा। फंक्शनल ग्रुप सब में कौन है सर? फिनॉल, फिनॉल है, लेकिन फिनॉल पे क्या लग रहा है, यहाँ पे प्लस आई प्लस एच लग रहा है, एसिडिक पावर को कम करेगा, यहाँ माइनस आई बढ़ाएगा और यहाँ पे माइनस आई माइनस एम बहुत ज्यादा बढ़ाएगा।
अगर किसी बच्चे ने यहाँ पे गलती से भी ऑर्थो इफेक्ट लगाया, हम बता रहे हैं हम उसके घर तक पहुंच जाएंगे, क्योंकि हमने बता रखा है सर ऑर्थो इफेक्ट सिर्फ बेंजोइक एसिड में लगता है, फिनॉल में ऑर्थो इफेक्ट नहीं लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ का order three one two, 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 ठीक है भाई, ये अपना यहाँ पर एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा। चलिए साहब, बहुत अच्छी बात। अब आते हैं बच्चों लास्ट के तीन सवालों पे। The correct stability order of the following species. बच्चों हमें इन कार्बोकैटायन के स्टेबिलिटी ऑर्डर को देखना है, कहां पे रेजोनेंस हो रहा है। देखो कार्बोकैटायन को रेजोनेंस पसंद है, प्लस एम पसंद है, हाइपर कंजुगेशन पसंद है, ये सब चीजें। तुम्हारी नजरें इस चीज को देखनी चाहिए कि कभी भी कार्बोकैटायन के बगल में लोन पेयर है, तुम्हारी नजरें इस चीज को ढूंढें। इस माइंड मैप सीरीज के बाद तुम्हारे जहन में ये चीज क्लियर होनी चाहिए, कार्बोकैटायन के बगल में लोन पेयर बहुत स्टेबल होता है, प्लस एम लगता है। कार्बोकैटायन के बगल में लोन पेयर बहुत स्टेबल होता है, प्लस एम लगता है। तो बेटा one and three are more stable than two and four, ठीक है। अब बेटा वन एंड थ्री में ये हमारा टू डिग्री है, वो थ्री डिग्री है। थ्री डिग्री कार्बोकैटायन में ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है, ज्यादा प्लस आई इफेक्ट है, तो sir one is more stable than three. And two and four में अगर हम बात करेंगे, ये टू डिग्री है, ये वन डिग्री है, sir two degree is more stable than one degree, ठीक है सर। तो वन थ्री टू फोर आंसर होगा, one three to four answer होगा सर, आंसर नंबर डी, ठीक है। तो सबसे पहले रेजोनेंस देखेंगे और उसके बाद हाइपर कंजुगेशन और प्लस आई इफेक्ट। बढ़िया। In which of the following molecule is least resonance stabilize, इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल रेजोनेंस से कम स्टेबल है? सर रेजोनेंस तो सबको स्टेबिलिटी प्रदान करता है, लेकिन अगर कहीं पर बच्चों एंटी एरोमेटिक बन जा रहा है तो बंदा रेजोनेंस से अनस्टेबल भी हो जाएगा, ठीक है, ये चीजें। तो यहां पे ये बंदा एरोमेटिक है, काफी स्टेबल होगा। ये बंदा भी एरोमेटिक है सर, काफी स्टेबल होगा। ये बंदा भी सर एरोमेटिक है, काफी स्टेबल होगा। बट ये बंदा नॉन एरोमेटिक है, ये बंदा नॉन एरोमेटिक है क्योंकि यहां पर सारी रिंग में रेजोनेंस नहीं है। ये कार्बन sp3 है, फुल कंजुगेशन नहीं है सर, रिंग में सारे एटम में रेजोनेंस नहीं है, बट खबरदार इसको एंटी एरोमेटिक मत बोलना। ये sp3 carbon है, फुल रेजोनेंस ना होने के कारण ये ना एरोमेटिक होगा ना एंटी एरोमेटिक होगा, ये नॉन एरोमेटिक होगा। और यहां पर रेजोनेंस की स्टेबिलिटी कम होगी। तो कौन सा बंदा लीस्ट रेजोनेंस स्टेबलाइज है? सर एबीसी में तो एरोमेटिसिटी के कारण बहुत स्टेबल होंगे, बट डी वाला हमारा रेजोनेंस से कम स्टेबल होगा। बहुत अच्छी बात। आते हैं the correct order of acidic strength of the following compound. हमें इन कंपाउंड के एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है। क्या आपके जहन में कोई चीज चमकी? यस चमकी सर। क्या चमकी सर? यहाँ पे ऑर्थो इफेक्ट लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि बेंजोइक एसिड है, बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पे कभी भी कोई ग्रुप आएगा एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ाएगा। सर पहले वाले में सर दो दो ऑर्थो पे ग्रुप लगे हुए, सबसे ज्यादा एसिडिक होगा वन। पहले वाले में सर दो दो ग्रुप लगे हुए सर बहुत ज्यादा एसिडिक होगा, ठीक है। उसके बाद आएगा थर्ड वाला, क्योंकि यहां पर एक ग्रुप लगा है ऑर्थो पे, ऑर्थो वाला हमेशा ज्यादा एसिडिक होगा बेंजोइक एसिड में, ठीक है। अब उसके बाद बारी आएगी सर टू एंड फोर में, तो यहां पर बेटा इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट लगा देंगे। बेंजोइक एसिड के ऊपर OH का माइनस आई लगेगा, माइनस आई एसिडिक पावर को बढ़ाएगा। बेंजोइक एसिड के ऊपर OH का माइनस आई प्लस एम लगेगा, प्लस एम एसिडिक पावर को घटाएगा, ठीक है। तो माइनस आई से एसिडिक पावर बढ़ती है और प्लस एम से घटती है। तो वन Due to ortho effect, फिर थ्री ऑर्थो इफेक्ट के कारण, और बेटा टू एंड फोर में टू ज्यादा एसिडिक होगा माइनस आई के कारण और फोर कम एसिडिक होगा प्लस एम के कारण, ठीक है। तो one three to four, one three to four, one three to four, one three to four, कहाँ है भाई one three to four. The correct order of acidic strength of the following compound, सबसे ज्यादा होगा वन, फिर थ्री, वन फिर थ्री, एंड देन टू होना चाहिए। One three to four, one three to four कहाँ है, फोर इन्होंने दे दिया है, no not at all, absolutely impossible. So one three to four होना चाहिए, इसको सही कर देंगे हम, one three to four, this should be the answer, ठीक है। OH जो है बच्चों, OH जो है बच्चों, OH जो ग्रुप है वो एसिडिक स्ट्रेंथ को घटाएगा अपने प्लस एम इफेक्ट के कारण। हमारा ये जो OH है वो एसिडिक स्ट्रेंथ को कम करेगा अपने प्लस एम इफेक्ट के कारण। OH के लगने से सर एसिडिक स्ट्रेंथ कम होगी प्लस एम के कारण। तो सर जी टू वाला ज्यादा एसिडिक होगा क्योंकि टू वाले में OH का माइनस आई सी OH पे लगेगा और फोर वाला कम एसिडिक होगा क्योंकि यहाँ पे प्लस एम लगेगा, ठीक है। बिंदास एकदम जाइए, टाइपिंग में गलती है कोई इशू नहीं, D is the correct answer, but थोड़ा सा मॉडिफिकेशन के बाद, ठीक है। तो ये दोस्तों हम लोगों ने एक बहुत ही इनॉर्मस चैप्टर, बहुत ही बड़ा चैप्टर, यकीन नहीं किया जा सकता कि सर इतना बड़ा चैप्टर सर GOC को हमने इतने कम समय में सर पूरी तरीके से सर हम लोगों ने सर कवर अप किया है। हाँ, हमने यहां पे सिर्फ फुल थ्योरी की बात नहीं की है बच्चों। फुल थ्योरी अगर आपको चाहिए तो हम लोगों के pw में बच्चों यूट्यूब चैनल पे इनॉर्मस टीचर्स के बच्चों लेक्चर्स हैं, आप किसी भी टीचर का वन शॉट देख सकते हैं। मेरा खुद का भी बच्चों वन शॉट पड़ा हुआ है लास्ट ईयर का, तो अगर आपको पूरा पढ़ना है सर आप वहां से देख सकते हैं। लेकिन ये सीरीज बच्चों उनके लिए है जिन्होंने GOC किसी ना किसी बैच में पढ़ा हुआ है, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पे पढ़ा हुआ है, लेकिन लास्ट मोमेंट पे अपने कंसेप्ट्स को ब्रशअप करना चाहते हैं with the help of your favourite teacher. साथ में आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग सवाल भी दे दिए गए हैं और मुझे लगता है कि ये कम समय में ज्यादा कंटेंट, कम समय में बच्चों ज्यादा माल लेने का बहुत ही बढ़िया तरीका था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से बच्चों हमने पूरी कोशिश की कि आपको सारे इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स ब्रशअप हो जाएं, सारे की पॉइंट्स ब्रशअप हो जाएं और आप हमारे साथ फास्ट फॉरवर्ड वे में क्वेश्चन करके अपने GOC के कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करें और अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट करें, ठीक है। चलिए भाई, बहुत जल्दी मुलाकात होगी किसी और चैप्टर में, किसी और लेक्चर में, और तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care. ऐसे ही बच्चों जोर शोर से पढ़ते रहिए, अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाए रखिए, डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को दूर रखिए। यही हमारी पूरी टीम की आपके लिए दुआएं हैं। चलिए भाई, thank you so much, bye bye.